जैसा कि हम जानते हैं, हमारे बीच में हम सबके मेंटर, हम सबके महागुरु, इंडिया के मास्टर ऑफ The System माननीय K.C. सर आ चुके हैं। तो आपकी शानदार तालियों के बीच इनवाइट करता हूं, जो जहां पर गुरुदेव के सम्मान शानदार ताली बजाए। इनवाइट करता हूं माननीय गुरुदेव K.C. Chabra sir, please welcome to screen sir.
Ravi ji बहुत बहुत धन्यवाद, बट मैं चाह रहा हूँ कि एक बार ना दस मिनट का मुझे आप टाइम दीजिए।
Okay sir, okay sir.
आप जब तक द्विवेदी जी है, सक्सेना जी है और भी बहुत सारे हमारे लीडर हैं।
जी, ओके ओके जी सर जी, हमारे बीच में सर तो आ चुके हैं।
हाँ हाँ
बहुत शानदार एक तैयारी है आज सर की, जिससे आपकी बड़ी बड़ी टीम में आने वाली है। तो मैं
सर सर एक रवि जी।
जी सर,
जी जी कमलेश्वर जी, पटना से कमलेश्वर राय जी हैं सर।
ओके ओके सर, जी सर जी, मैं सर सभी को बुला रहा हूँ सर।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो मैं इसमें इनवाइट करता हूँ हमारे बीच में सफेद शेरों की नगरी, एक्चुअली मैं
बहुत बहुत धन्यवाद। आरवी द्विवेदी, रीवा, मध्य प्रदेश से। रीवा में मेरा ट्रेडिशनल बिजनेस है, मेरे दो होटल हैं, स्टोन क्रशर प्लांट है और मैं अब होटल किराए से दे दिया हूँ, RCM जीता हूँ। बस सभी सीनियर साथियों से, जितने भी लोग, लगभग 500 लोग इस सिस्टम में जुड़े हुए हैं, मैं सबसे निवेदन करूंगा कि ये यू ये जूम तो इसकी सीट फुल हो चुकी है, अभी भी मौका है। सर ने 10 मिनट का समय दिया है, तो हमारे आप सबके पास 5 मिनट 7 मिनट का समय है। अधिक से अधिक लोगों को बुलाएं, जितने लोग भी आज मीटिंग में आ जाएंगे निश्चित रूप से उन सबकी जिंदगी बदलने वाली है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार रवि शाह जी।
बहुत शानदार जी सर, बहुत शानदार साहब इनवाइट करने जा रहे हैं एक ऐसे लीडर, एक जाबाज लीडर जो बिहार की शान है। पटना के अंदर उनका बहुत बड़ा बिजनेस है, पटना के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान में जिन्होंने RCM का परचम लहराया हुआ है, उन लीडर का नाम है हम सबके प्रणय माननीय कमलेश्वर राय साहब। Please welcome screen sir, Kamleshwar Rai sir, शानदार तालियां सर कमलेश्वर जी के लिए।
सबको एवरी मंडे 8 पीएम जय RCM. मेरी आवाज जा रही है रवि जी?
सर आ रही, सर आ रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा सा हम घर से बाहर हैं इसलिए ड्रेस ड्रेस में नहीं है, इसके लिए सबसे क्षमा।
जी जी
और ठंड बहुत है इसलिए जैकेट पहने हुए हैं। और K.C. सर पांच सात मिनट में आ जाएंगे, तब तक आप लोगों ने हमको इनवाइट किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप चाहते हैं कि हमसे दो चार मिनट कुछ सुने, तो दो चार मिनट सुने। जो लोग परिचित हैं उनसे, उनको तो जय RCM, और जो लोग नहीं परिचित हैं उनसे, उनका, उनके लिए मेरा परिचय है। नाम कमलेश्वर राय, रहने वाले पटना बिहार का, उम्र आज तिरसठ साल अठारह दिन, क्वालिफिकेशन दूसरी क्लास फेल। और इस RCM business में हम लोगों के नजर में कामयाब हैं, कामयाबी भी मिली। आज इस बिजनेस में आने से पहले बारह सौ रुपये का नौकरी करते थे कपड़े की दुकान पर, लेकिन आज इस बिजनेस के चलते मेरे दो बच्चे डॉक्टर, दो इंजीनियर बन चुके हैं। उनको पढ़ाने में मैंने करीब करीब ढाई करोड़ रुपए खर्च किए हैं। और इस सब का राज क्या है, बस आप लोगों के सामने एक मिनट में शेयर करने जा रहे हैं। इस सब का राज बस एक ही है कि RCM business का सबसे बुद्धू आदमी हम हैं। इस सबका राज बस एक ही है कि RCM business का सबसे बुद्धू व्यक्ति हम हैं। आज जिस व्यक्ति को आप लोग सुनने के लिए आए हैं, K.C. Chabra जी को, उन्होंने कहा था कि कमलेश, अगर जिस दिन तुम बुद्धू बन जाओगे, इस बिजनेस में कामयाब हो जाओगे, बस एक लाइन जान लो कि तुमको कुछ नहीं आता है, जो अपलाइन बताए उसको हूबहू कर दो, तुमको कामयाबी मिल जाएगी। और हमने अब कुछ नहीं किया, हमने अपना दिमाग नहीं लगाया, जो K.C. Chabra जी कहते थे, जो जैन साहब कहते थे, हूबहू वही हमने किया। शायद कोई माने या कोई नहीं माने, मार्च में जब इस मीटिंग के बारे में हम लोग एक करने जा रहे थे तो बहुत लोगों ने कहा कि हर मंडे को शाम को कितने लोग आएंगे। सुबह मीटिंग अपनी हो रही थी, लेकिन मजाक मजाक में हम लोगों ने इस मीटिंग को चालू किया और हमने जैन साहब को कहा कि सर एक चीज है, इस मीटिंग में एक लाख लोगों को ला सकते हैं, एक नारा दे दिया जाए। और उस दिन नारा निकली एवरी मंडे एट पी एम जय RCM. और यह नारा इतना हिट हुआ कि मार्च में जो मेरा बिजनेस था आज उसे तीन गुना बिजनेस हो गया। और इसके लिए किया कुछ नहीं, हमने कुछ किया नहीं, कहीं गए नहीं घर से बाहर, बस एक काम किया कि लोगों को कहा कि आप मंडे को मीटिंग में बैठो और जिससे मिलो, अगर कोई रिश्तेदार भी आए तो उसको बोलो एवरी मंडे एट पी एम, अड़ोसी पड़ोसी से बोलो एवरी मंडे एट पी एम, सब्जी खरीदने जाओ तो उससे भी बोलो एवरी मंडे एट पी एम। लोगों ने कहा कि सब्जी वाले से एवरी मंडे एट पी एम बोलने का फायदा क्या है? हमने कहा बोलकर तो देखो फायदा क्या है। और जब लोग बोलना शुरू किए एवरी मंडे एट पी एम, तो सामने वाले ने पूछना शुरू किया कि एवरी मंडे एट पी एम का मतलब क्या होता है। और जब मतलब पूछ दिया तो सुनना तो पड़ेगा उसको। लोगों ने सुनना शुरू किया, RCM बताने का एक जरिया मिल गया। एवरी मंडे एट पी एम बोल बोल कर मार्च से अभी तक कम से कम दो सौ लोगों को हमने खुद से ज्वाइन कर दिया।
जो कुछ जानते नहीं थे, जिनको हम RCM बता नहीं सकते थे, केवल एवरी मंडे 8 पीएम करके हाथ मिलाया तो सामने वाले ने पूछा कि भाई एवरी मंडे 8 पीएम का मतलब? तब हमने बताना शुरू किया कि एक संडे वाला 8 पीएम होता है, एक मंडे वाला 8 पीएम होता है। संडे वाले 8 पीएम से लाइफ बर्बाद होती है और मंडे वाले 8 पीएम से लाइफ आबाद होती है। और उसको बताना शुरू किया, नतीजा आज कि बिजनेस 3 गुना ज्यादा। आप सभी लोगों से निवेदन है, आग्रह है कि मंडे के मीटिंग में बैठने से एक से एक कहानी बनी। मेरा बिजनेस जब 3 गुना ज्यादा हो सकता है तो आप सभी का 3 गुना ज्यादा हो सकता है, 4 गुना ज्यादा हो सकता है, 5 गुना ज्यादा हो सकता है। हाँ, मंडे की मीटिंग का आप प्रमोशन कैसा करते हैं उस पर निर्भर है कि आपका बिजनेस कैसा होगा। हमने और कुछ नहीं किया, केवल एवरी मंडे 8 पीएम, एवरी मंडे 8 पीएम किया, इस मीटिंग का प्रमोशन किया। और हमने कहा कि भाई हमको तो कुछ आता नहीं है, मंडे को मेरे गुरुजी आएंगे, वो बताएंगे और जो बताएंगे वो कर लेना। और लोगों ने ऐसा करना शुरू किया, नई रॉयल्टी निकलना शुरू हुई, नई टेक्निकल, एक कोरोना काल में 3 नई टेक्निकल छोटे लेग में निकल गई। रॉयल्टी कितनी निकली और कितनी अभी मार्च तक निकलने वाली है, कैसे? केवल एवरी मंडे 8 पीएम से गुरुदेव K.C. Chabra जी और जैन साहब की बात सुनने से। और हम चाहेंगे कि समय हो गया है सर के लिए, आप भी सुने, क्योंकि हम तो दुनिया के सबसे बुद्धू व्यक्ति हैं और बुद्धिमान व्यक्ति आपको सुनाने वाले हैं। जय RCM, जय RCM. रवि जी।
बहुत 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 धन्यवाद कमलेश्वर सर। आपकी कहानी जो व्यक्ति सुन लेता है उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं सर, और जो व्यक्ति आपके सेमिनार में बैठ जाता है वो उसी दिन अपना टेक्निकल जाने का ठान लेता सर, वो आपके अंदर क्वालिटी सर। अब मैं इनवाइट करता हूँ एक ऐसे जाबाज लीडर जिन्हें मध्य प्रदेश की शान माना जाता है, Shri B M Gupta ji, please welcome sir.
सभी साथियों को जय RCM. जैसा कि राय साहब ने बताया, वाकई में एवरी मंडे 8 पीएम ने चमत्कार कर दिया और जिन लोगों ने इसका फायदा लिया है उनकी पिनें हर महीने कोई ना कोई नई पिनें निकल रही हैं और मार्च में धमाका होने वाला है। मैं सभी साथियों से बिल्कुल हाथ जोड़ के प्रार्थना कर रहा हूं कि इसके लिए सर पूरी तैयारी करते हैं सप्ताह भर, और मंडे को हमारे ऊपर उड़ेल देते हैं। अभी देखो तैयारी पूरी चल रही है और सर पता नहीं आज कौन सा बम फोड़ने वाले हैं। बम तो बहुत सारे बना के रखे उन्होंने, लेकिन वो हमारी क्षमता के हिसाब से बम फोड़ते हैं। मिसाइलें बना के रखी उन्होंने तो इस बार। तो मैं चाहता हूँ सभी साथी इस का पूरा पूरा फायदा लें। हमें वो दिन याद है जब हम सर को छः छः महीने पहले डेट मांगते थे और वो कहते थे कि ठीक है गुप्ता जी अपन बनाते हैं, शेड्यूल बनाते हैं। लेकिन ये सिस्टम का चमत्कार है कि सर हर मंडे 8 पीएम हमारे सामने प्रकट हो रहे हैं और वो चाहते हैं कि हम सब लोग इस बार हकीकत में डायमंड पर जाए। जी सर, साई जी।
जी सर, सर को इनवाइट करना सर।
हाँ यस सर।
तैयार है सर।
जी जी, अब मैं इनवाइट करता हूं हमारे सबके गुरु, master of the system India की शान, जिनकी वजह से आज पूरा हिंदुस्तान अपने सपनों को साकार कर रहा है। आपकी शानदार तालियों के बीच जो जहां पर है गुरुदेव के सम्मान में ताली बजाए इनवाइट करता हूं माननीय K.C. Chabra sir, please welcome to screen sir.
Thank you sir, thank you Ravi ji, और थैंक यू सभी लीडर्स, सभी साथियों को मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। आप लोग ऐसा माहौल, एक ऐसा समा बना देते हैं कि कंप्यूटर और मोबाइल में भी उत्साह पैदा हो जाता है। और <laughs> मतलब पहले कभी ये सोचा नहीं था कि एक्साइटमेंट जो है वो टेक्नोलॉजी के माध्यम से भी पैदा हो सकता है। और इसीलिए सब पहले हम लोग जो मीटिंगें करते थे तो उसमें एक बड़े बड़े प्रोग्राम्स ऑडिटोरियम में और सैन बड़े बड़े स्टेडियम में किया करते थे। कोरोना ने टेक्नोलॉजी पे आने के लिए थोड़ा सा विवश किया। पहले एक बार आया कि बहुत सारे फायदे हैं, बहुत सारे नुकसान। फायदा ये है कि एक साथ हम एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं, और नुकसान ये था कि यार इसमें एक्साइटमेंट कैसे पैदा करेंगे और कैसे लोगों में उत्साह होगा। लेकिन जब इस प्रोग्राम को देखा और ये जो मंडे वाली जो थ्योरी देखी, मतलब ऐसा लगा जैसे लोग बहुत बेसब्री से इंतजार करते हैं। मतलब मंडे आने का जैसे ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई मतलब कोई बड़ा उत्सव आने वाला, बड़ा फंक्शन आने वाला है। और जो लाइव इस मीटिंग को आप सब लोगों के बीच में करते हैं उसका जो एक आनंद है, मैं खुद बहुत उत्साहित रहता हूँ हमेशा। और जब शुरुआत होती है तो मैं खुद देखता हूँ कि जो जो माहौल मुझे दिखाई देता है तो मेरे को थोड़ी सी उसकी एनर्जी मिल जाती है। तो मैं पाँच दस मिनट इसलिए थोड़ा समय लेता हूँ कि यार पहले मैं कुछ ले तो लूँ, मुझे देना है तो देने से पहले कुछ लेवे तो सही। तो वो आप ही लोग देते हो मुझे, जो भी कुछ मैं देता हूँ मैं कोई और कहीं से नहीं लाता हूँ और कहीं से और लाने की जरूरत भी नहीं है। आप सब लोग इतने ताकतवर हैं, इतने साधन संपन्न हैं, इतने मजबूत हैं, इतने पॉलिसी मेकर हैं, इतने गुणवान और ज्ञानवान हैं कि आप सब लोग इस पूरी दुनिया में आपके सामने कोई किसी की कोई बिसात है ही नहीं। आप सब लोग इतने ताकतवर हैं कि आप दुनिया के बड़े से बड़े योद्धाओं का, बड़े से बड़े बिजनेसमैन का मुकाबला कर सकते हो। मैंने बहुत सारी ऐसी बातें देखी है जो इस परिवार में होने के नाते आ, मैंने महसूस किया है कि जो इस परिवार की जो ताकत है, मतलब उसमें जो समर्पण है, उसमें जो डेडिकेशन है, उसमें जो काम करने की शैली है, वो अपने आप में एक बहुत अनूठा अनुभव है। बिना किसी भेदभाव के हम सब लोग मिलके जो एक प्लेटफॉर्म पे काम करते हैं। चलिए मैं अब अपनी बातचीत शुरू करता हूँ और 2021 की इस यात्रा को अब हम कहाँ ले जाने वाले हैं, आइए बातचीत शुरू करते हैं। मैं अपनी स्लाइड लाता हूँ सामने। 2021 हम सब लोगों का बड़ा लक्ष्य बने और ये आपने तय करना है कि आप 2021 को कितना बड़ा ले जाना चाहते हैं और कितना बड़ा करना चाहते हैं। नॉर्मली कभी भी हम लोग जब अपने गोल बनाते हैं तो हम अपने इर्द गिर्द उस माहौल और अपनी काम और अपनी कार्यशैली को देख के गोल बनाते हैं। लेकिन यहाँ पे 2021 में कई चीजें ऐसी हो रही है और ऐसी आपको उसका आगाज भी हो गया कि ऐसी हो रही है कि हम अपने जीवन का सारा का सारा गोल, वो कहते हैं लोग गोल बनाते हैं, शॉर्ट टर्म गोल बनाते हैं, मिड टर्म गोल बनाते हैं, लॉन्ग टर्म गोल बनाते हैं। लेकिन यहाँ पे 2021 में आपका लॉन्ग टर्म गोल भी आपका 2021 में पूरा हो सकता है, क्योंकि आपको एक बार अगर आपने जो भी सही रूपरेखा बना के काम कर लिया, फिर आपको उसके बाद आगे किसी और गो, गोल को बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब मैं यहाँ पे ज्यादा कुछ बात को इधर उधर किए बिना मैं सीधा उस पॉइंट पे आना चाहता हूँ जो सबसे ज्यादा आज की तारीख में उत्साह का एक कारण बना हुआ पूरे हिंदुस्तान में, और बड़ी एनर्जी है, मतलब जबरदस्त ऐसा है, और उसके पीछे वजह भी है, मतलब एनर्जी के पीछे बहुत सारी वजह भी है। तो आइए मैं देखता हूँ कि सबसे पहले 2021 की ये थ्योरी क्या है जिसपे आप और हम सब लोगों को मिलके काम करना है। देखो, इस बिजनेस को काम करते करते 20 साल पूरे हो चुके हैं और ये बात लगभग यहाँ पे बैठे हुए सभी लोग जानते हैं, और जो भी इस वीडियो को भी देखने वाले हैं, जो कि लाइव वीडियो ये चल रहा है जैन साहब के चैनल पे, और वो भी सब लोग जानते हैं, और जो नहीं भी जानते तो मैं उनको बताना चाहता हूँ, 20 वर्ष, 20 साल कम नहीं होते हैं, बहुत बड़ा अरसा होता है। और विशेष रूप से कोई अगर एक व्यापार है, अगर उस व्यापार को 20 साल पूरे हो जाए तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है। 20 साल के पहले जब कंपनी की शुरुआत थी तो बहुत छोटी सी शुरुआत थी, एक पैंट पीस जैसे एक प्रोडक्ट से बिजनेस की शुरुआत की गई। राजस्थान के भीलवाड़ा शहर में, केवल एक शहर में, यानी एक शहर बल्कि मैं क्या कहूँगा, एक दफ्तर में इस बिजनेस को शुरू किया गया, एक, एक कंपनी के फैक्ट्री के ऑफिस में इसको शुरू किया गया। और उसके बाद इस बिजनेस की जो योजना थी जिसमें आप लोगों को लोगों के पास जाना है और इस बिजनेस को बढ़ाना है, ये पब्लिक के हाथ में था, ये पावर पब्लिक के हाथ में थी। तो वो पावर ने इतना काम किया कि आज भारत का कोना कोना, मतलब जहां नहीं पहुंच पाया कोई भी, कोई भी, मतलब पिछले अगर मैं बात करता हूं 50 साल, 70 साल, 100 साल, 150 सालों में अगर कोई भी कोई बिजनेस एम्पायर नहीं पहुंच पाया, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी हिंदुस्तान में काम करती है। हिंदुस्तान अपने आप ही बहुत विशाल कंट्री है, 135 करोड़ की आबादी है और पूरी दुनिया जहान की कंपनियां हिंदुस्तान में काम करती है। तो जहां 100-150 सालों में आज तक कोई भी व्यापार जहां नहीं पहुंच पाया, वहां पे rcm पहुंच गया। मतलब ऐसा नहीं कि किसी एक छोटे गांव की मैं बात कर रहा हूं, यहाँ पे मतलब उसकी जो डेंसिटी है, उसका जो पहुंचने का तरीका है वो इतना जबरदस्त है कि आज तक जहां पे टाटा बाटा जैसे ब्रांड नहीं पहुंच पाए, आज तक जहां पे छोटी छोटी कंपनियों से लेकर बड़ी बड़ी कंपनियां नहीं पहुंच पाई, जिनको काम करते हुए कई अरसा हो गया है, वहां पे rcm ने अपनी पकड़ बनाई, अपना सिस्टम बनाया, अपना हर चीज को डेवलप कर दिया वहां पे।
और ये 20 साल का जो अरसा हुआ, इसमें बहुत सारे ऐसे काम हुए जिसके मैं जितनी बारे में जितनी बातें आपसे करूंगा उतनी कम पड़ेगी। मतलब अगर मैं कहूँ कि अगर आपको मैं रोज एक उपलब्धि गिनाऊं तो मुझे शायद पूरा एक साल लग जाएगा इन 20 सालों की उपलब्धियों के बारे में। फिर चाहे वो हमारा डिलीवरी सिस्टम है, चाहे हमारे पास प्रोडक्ट्स की सीरीज है, चाहे फिर चाहे वो नंबर ऑफ पैसा कमाने वाले लोगों की संख्या है, फिर चाहे वो कितना पैसा हमने बिचौलियों से बचा के आम आदमी के बीच में दिया है, कितने परिवारों को हम लोग एनरोल कर पा रहे हैं, हेल्थ गार्ड ऑयल का हर महीने का टर्नओवर है, हमारे पास कई ऐसी विशेष प्रोडक्ट सीरीज है, ऐसे बहुत सारे अनूठे काम कंपनी कर चुकी है। बहुत सारे रिकॉर्ड ऐसे हैं जो हमने हिंदुस्तान में नहीं दुनिया के तोड़ दिए। 20 साल, ये 20 साल का बहुत बड़ा अरसा है। अब यहाँ पे इस बात को मैं आपके बीच में इतना इसलिए जोर देके कहना चाहता हूँ कि जो 20 साल में हमने जो किया वो अपने आप में पहले ही बहुत बड़ा है, कम नहीं, बहुत बड़ा है। और उस 20 साल के काम को अब अगर मैं बात करता हूँ कंपनी की कुछ व्यवस्थाओं के बारे में, लगभग 150 के आसपास कंपनी के डिपो अभी ऑपरेशन में आ चुके हैं। डिपो यानी वेयर हाउस, मतलब मैं डिपो या उस वेयर हाउस की बात करूं जहां पे कंपनी का जो प्रोडक्ट होता है वो स्टॉक होता है वहां पे, और वहां से फिर पूरे भारत की जितनी दुकानें rcm के माध्यम से खुलती है वहां पे उसकी सप्लाई होती है, यानी कि ट्रकों के ट्रकों माल खाली होता है और यहाँ पे फिर आटा, तेल, मसाले, कपड़े, जूते, hosiery, cosmetics, food item, grocery, ये सारे कंपनी के डिपो होते हैं जहाँ पे माल पहुंचता है। मैंने जब शुरुआत की आज के 20 साल पहले एक भी डिपो नहीं था और शुरू के 2 साल तक एक भी डिपो नहीं था, यानी कंपनी के ऑफिस से ही हम लोग माल उठाया करते थे। यहाँ पे आज 150 बड़े बड़े वेयर हाउस है जहाँ पे किसी एक वेयर हाउस में आप चाहो तो 10 ट्रक माल खाली करवा लो, 50 ट्रक खाली करवा लो, 100 ट्रक खाली करवा लो, 500 ट्रक माल खाली करवा लो, कुछ इस तरह के बड़े बड़े सेटअप है यहाँ पे। ये बहुत बड़ी व्यवस्था जो कंपनी ने 20 साल में तैयार की। लेकिन यहाँ पे बढ़िया अच्छी बात क्या है कि इस साल यानी 2021 में कंपनी उतना ही बड़ा सेटअप सिर्फ एक साल में करने जा रही है और पूरी तैयारी के साथ में, यानी कि कंपनी अगर जहां डिपो खोले तो कंपनी को पता है कि कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट अभी हमारे खाली हैं और वहां पे बिजनेस कम है, ज्यादा है, लेकिन कंपनी बराबर तैयारी करके और वो डिपो ने स्टेब्लिश कर रही है। और एक लक्ष्य है कि 300 डिपो हमें कर देने हैं। और मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगता है कि ये 300 डिपो तो शायद हो सकता है कि जून जुलाई तक ही कंप्लीट हो जाए, मतलब 2021 भी पूरा ना हो सकता, 300 की जगह 400 या 500 डिपो भी हो जाए तो बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जिस स्पीड से हर महीने 10 15 20 डिपो फाइनल हो रहे हैं, अगर 20 डिपो एक महीने की हो तो फिर तो छह महीने में, छह सात महीने में पूरा का पूरा हिसाब किताब कंप्लीट हो जाएगा।
दस हजार से ज्यादा पिकअप सेंटर आज हमारे बीच में काम करते हैं, जो कोई एक लाख दो लाख की पूंजी से भी खुला हुआ है, तो कोई तीन लाख पांच लाख की पूंजी से भी खुला हुआ है, कुछ पांच लाख सात लाख, यानी जो वंडर क्विक की सीरीज है जहाँ पे पांच लाख भी है, दस लाख भी है, पच्चीस लाख भी, तीस लाख भी और पचास लाख के इन्वेस्टमेंट वाले भी हैं। तो ये क्योंकि देखो व्यवस्थाएं कोई भी चीज बनती है ना, कोई भी देखो आज अगर मैं पहले दिन कंपनी चालू करूं और पहले दिन अगर मैं एक दुकान खोलूं तो न मेरी दुकान चलेगी, न मेरे पास व्यवस्था होगी, न मेरे पास फाइनेंशियल वायबिलिटी होगी। वक्त लगता है, लेकिन दस हजार की संख्या है। यहाँ पे एक बात पे मैं आपका जोर देना चाहता हूं कि ये दस हजार वाली संख्या किसी भी एक डायरेक्ट सेलिंग कंपनी का विश्व कीर्तिमान है। मतलब सत्तर साल में ऐसा आज तक नहीं हुआ जो कोई भी एक कंपनी ने किसी एक कंट्री में इतना बड़ा तो इतना ह्यूज डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क तैयार किया हो। कंपनी दस हजार से ज्यादा सेंटर चला के आज काम कर रही है। और मजेदार बात है कि अब उतने के उतने सेंटर्स या उससे ज्यादा बढ़िया वैरायटी, यानी जहां पे वंडर वर्ल्ड क्विक की सीरीज है, वो दस हजार नए सेंटर्स दो हजार इक्कीस में कंपनी चालू कर देना चाहती है। इसकी पूरी तैयारी है। अब देखो सोचने में तो खैर पैसे नहीं लगते, देखो आप भी सोच रहे हो बोलने में सोचने में पैसे नहीं लगते, बात बिल्कुल सही है। लेकिन जो मैं आपको यहाँ पे कोई बात कहना चाह रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं केवल आपको मोटिवेट करने के लिए कह रहा हूँ, इसके पीछे पूरी की पूरी कंपनी की तैयारियां हैं। क्योंकि अगर वंडर सीरीज के वंडर क्विक खोलना है, इसका मतलब आपको Products भी चाहिए, इसका मतलब उतने Products की बिक्री का कोई तरीका भी चाहिए, इसका मतलब उतनी मार्केटिंग की टीम भी चाहिए, इसका मतलब आपको उतना सेटिस्फेक्शन और पॉजिटिव रेशियो भी चाहिए, इसका मतलब उतना आपके मार्केट फील्ड में अवेयरनेस के लिए अर्निंग सोर्सेज भी चाहिए, उतनी पूरी की पीछे मैनेजमेंट की टीम भी चाहिए, उतनी सर्वे की टीम भी चाहिए। और मार्केट में जब आप बड़े होते हैं तो बहुत सारे कंपटीशन में बहुत लोग आ जाते हैं। तो कंपटीशन में जब बहुत बड़ी बड़ी कंपनी, अब जब इंडिया की टॉप 200 कंपनियों में आज कंपनी शामिल है और टॉप 100 में शामिल होने जा रही है, तो आप समझ सकते हो कि बहुत बड़े बड़े आपके कंपटीटर में बहुत बड़ी बड़ी कंपनी आ जाती है। लेकिन कंपनी उन सब के लिए बहुत बड़ी तैयारी कर रही है और वो तैयारी सिर्फ एक साल में पूरी कर दे, मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। साढ़े छह सौ से ज्यादा Products आज हमारे बीच में है, जिसके एसकेयू अगर मैं गिनाता हूं तो मोटा मोटा ग्यारह सौ के आसपास हो जाते हैं। लेकिन अभी पाँच सौ के आसपास ये प्रोडक्ट सीरीज इस साल दो हज़ार इक्कीस में नहीं लॉन्च कर देंगे। मैं जब जब भी आप लोगों के बीच में मीटिंग करता रहा हूं तो मैं आपके बीच में कुछ बताता रहा हूं कभी ऐसा करने जा रही है, ऐसा करने जा रही है, ऐसा करने जा रही है। तो कई बार लोग सोचते हैं कि यार ये सर बहुत मोटिवेट कर देते हैं और ऐसा संभव थोड़ी नहीं या ऐसा कुछ हो जाएगा क्या, लेकिन थोड़े दिनों बाद हो जाता, फिर कहते हैं यार आप कहा, आपने कहा तो बिल्कुल ठीक था। मैंने कहा मैं बिल्कुल ठीक ही कहता हूँ, मेरा अनुमान कभी भी गलत नहीं जाता और मेरे को कंपनी की जो भी जानकारी होती है उसी के आधार पे मैं तथ्य आधारित बात ही आपसे करता हूँ।
और ये Products जो कि आज अगर मैं ये कहूँ कि क्या क्या आएगा तो उसको समझने का बड़ा सिंपल तरीका है कि आपके मन में जो आएगा वो प्रोडक्ट आ जाएगा। मतलब यहाँ पे ऐसा नहीं कि ये तो आएगा ये नहीं आएगा, क्योंकि RCM का जो तरीका है काम करने का वो कुछ ऐसा है कि बिल्कुल एक आम आदमी के घर में और दिल में बैठ के काम करता है। घर में यानी कि घर का हर सामान, दिल में यानी कि दिल से काम करने का तरीका, यानी कि जो समझ में आए, अच्छा लगे किसी को, उस पॉलिसी पे कंपनी काम करती है। अगर यहाँ पे कोई दूसरी एमएलएम कंपनी होती तो वो देखती कि इसमें मुनाफा किसमें ज्यादा है, है ना, लोगों को लूटा किससे जा सकता है, है ना, फंसाया किससे जा सकता है, है ना, वो उस तरह की चीजों पे कंपनी काम, कंपनी RCM ऐसा नहीं करती। RCM तो आपको चावल भी लाके दे रही है, आटा भी दे रही है, दाल भी दे रही है, हल्दी पाउडर भी दे रही है, धनिया भी दे रही है, अगरबत्ती भी दे रही है, धूप बत्ती भी दे रही है, एक रुपए का शैम्पू का पाउच भी दे रही है। आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि यहाँ पे कंपनी का जो काम करने का तरीका है वो बिल्कुल एकदम आम आदमी की बिल्कुल सोच के बिल्कुल अनुकूल है। अब बिजनेस, अब देखिए सच अच्छी बात क्या है कि देखो यहाँ पे अगर कंपनी 20 साल की तैयारियां अगर आपके सामने रख रही है और कंपनी आपको ये कह रही है कि भाई हम एक साल में वो उतना का उतना बड़ा सेटअप आपके बीच में करने जा रहे हैं, तो 20 साल में जितना बिजनेस अभी कंपनी का हुआ है, है ना, कंपनी का अभी लगभग 20 साल में जो कारोबार हुआ है वो लगभग साढ़े चौदह पंद्रह हजार करोड़ के आसपास टर्नओवर अभी कंपनी का हो चुका है इन पिछले 20 सालों में। अब कंपनी क्या आपसे ये उम्मीद कर रही है कि आप एक साल में कंपनी को पंद्रह हजार करोड़ का बिजनेस ला के दे दें, है ना। अब आप कहेंगे यार ये तो बड़ा बहुत इम्प्रैक्टिकल है। कंपनी तो कर रही है, देखो कंपनी की तैयारियों में कोई कमी नहीं। अगर आप चाहो, अगर सारे के सारे मैदान में खुल के आ जाए तो ये करना पॉसिबल है, क्योंकि आपको पहले से कई गुना ज्यादा सुविधाएं, पहले से कई ज्यादा आपको वैरायटी, पहले से कई ज्यादा तरीके, पहले से कई ज्यादा इनकम, पहले से कई ज्यादा ट्रेनिंग, पहले से कई ज्यादा सपोर्ट, वीडियो, यानी हर चीज पहले से कई गुना ज्यादा है। तो अगर आप, आप अगर मैदान में कूद जाओ तो ये करना कोई नामुमकिन बात नहीं है। लेकिन फिर भी कंपनी आपसे एक उम्मीद क्या रखती है कि आप जो भी काम करोगे, आपका जो काम करने का तरीका है वो आपको पांच साल के बराबर का काम भी अगर आपने कर दिया है ना, बीस साल के बराबर नहीं। देखो यहाँ पे क्योंकि कंपनी कहती है यार देखो आपके अंदर कितनी ताकत है आपके ऊपर है, है ना। आप पांच साल के बराबर भी काम कर दो तो भी कंपनी कहेगी कि आपने ठीक काम किया है। अब बारी आती है इनकम की। जब 20 साल के बराबर का काम अगर एक साल में करना चाहते हैं तो पैसे कितने मिलने चाहिए, है ना, आप सब लोगों को पैसा कितना बनना चाहिए। तो कंपनी यहाँ पे कहती है कि अगर आपने 20 साल में जितना पैसा कमाया, देखो यहाँ पे जो भी साथी हमारे बीच में हैं, फिर चाहे वो नए डिस्ट्रीब्यूटर हैं, फिर चाहे वो एक रॉयल्टी के मुकाम पे हैं, फिर चाहे वो टेक्निकल के मुकाम पे हैं, फिर चाहे वो एमरल्ड अचीवर है, स्टार एमरल्ड है, रूबी है, या जो भी लेवल पे लोग हैं, उन्होंने 20 साल में जितना पैसा कमाया है, फिर चाहे वो कहते, किसी ने कहा कि भी मैंने तो 1 करोड़ रुपए में अब तक कमा चुका हूं, तो कंपनी आपको एक साल में 20 साल के बराबर का पैसा देने की तैयारी में है।
यानी कंपनी चाहती है कि आप एक साल में उतना पैसा ले लो। अब क्योंकि देखो यहाँ अगर मैं ये कहूँ कि अगर जो मार्केटिंग प्लान और जो कमीशन कैलकुलेशंस होती है उसमें आपको अचानक ट्वेंटी टाइम्स पैसा बन जाएगा, ये संभव नहीं है। क्योंकि जब आपका बिजनेस बड़ा होता है तो काम करने वाले लोग भी तो ज्यादा हो जाते हैं, क्योंकि इनकम लेने वाला ज्यादा लोग हो गए तो ऑब्वियस सी बात है आपकी स्टेबिलिटी, आपकी सिक्योरिटी, आपकी टीम पे, आपकी डाउनलाइन के ऊपर निर्भर करती है। लेकिन यहाँ पे कंपनी एक ऐसा तरीका लेके आई है जिससे आप काम तो पांच गुना ही करो, यानी कि बिजनेस तो आपने पांच साल के बराबर दो, लेकिन इनकम आप बीस साल के बराबर की ले लो आप। ये अपने आप में एक बड़ा तोहफा आज rcm आप और हम सबको दे रहा है। ये बहुत बड़ी बात है और आज जानते हैं ये कैसे हो सकता है। अच्छा, एक कुछ चीजें मैं और शेयर कर देता हूँ कि कंपनी का ऐसा नहीं कि ये बीस साल के बाद यानी इक्कीसवें साल में तो बड़ी तैयारी है और उसके बाद जो है मामला क्या होगा। यहाँ पे तैयारियों का रूपरेखा बहुत आगे तक है, यानी बीस साल में कंपनी ने अगर ये काम किया है तो दस हजार से ज्यादा सेंटर है, तो नेक्स्ट फाइव ईयर्स में पांच साल के अंदर कंपनी गारंटी से एक लाख स्टोर खोल चुकी होगी, एक lakh delivery outlet, एक lakh centres, एक lakh pickup centre wonder quick खोल चुकी होगी, एक लाख। अब आप अगर मैं आपको ऐसा कहूं कि जैसे अगर आप हिंदुस्तान में कहीं से भी निकले, कहीं ट्रेन से बैठे हैं और एक शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं और अगर आपकी यात्रा 200 किलोमीटर की है तो आपको जब तक रास्ते में 20-30 rcm के सेंटर नहीं दिखेंगे तब तक आपकी यात्रा पूरी नहीं होगी। अगर आप बाइक कार जा रहे हैं तो आपको जब तक 40-50 सेंटर नहीं दिखेंगे आपकी यात्रा पूरी नहीं होगी। और अगर आप बाइक बाइक यानी कि बाइक बाइक यानी मोटरसाइकिल से जा रहे हैं तो जब तक आपको 100 दुकानें rcm की दिख नहीं जाएगी तब तक आपकी यात्रा पूरी होने वाली नहीं है। और आप हिंदुस्तान के किसी गांव, किसी कस्बे, किसी शहर, किसी चौराहे, किसी जगह जाएं तो और कुछ मिले नहीं मिले, लेकिन आपको rcm की व्यवस्था, rcm का पिकअप सेंटर, rcm का डिलीवरी सेंटर और rcm के Products आपको जरूर मिलेंगे हंड्रेड परसेंट। ये अपने आप एक बहुत बड़ी तैयारी है। अब आप सोचिए कि अगर दस हजार सेंटर खोल के कंपनी ने विश्व कीर्तिमान बना रखा है तो एक लाख होने के बाद आप इस बिजनेस को किस निगाह से और किस रूप में देख सकते हैं। मैं जब इन सब चीजों को देखता हूं, महसूस करता हूं, तो मतलब उत्साहित होना तो लाजमी है, और वो उत्साह मैं अगर आपके बीच में नहीं दे पाऊं तो ये फिर मेरी गुस्ताखी हो जाएगी। मैं चाहता हूं आज आप इस बिजनेस पे भरोसा करिए। आप मतलब यहाँ पे कंपनी आपसे कुछ मांग नहीं रही है, लेकिन कंपनी आपको बहुत कुछ देने जाने के लिए कंपनी आपसे कुछ काम करवाना चाहती है। ऐसा चीजें नहीं मांग रही है जो कंपनी कहती है कि भाई आपको आपकी कोई कुर्बानी देनी पड़ेगी, बस आपके कार्यशैली में बदलाव करने की जरूरत होगी, वो आपका फर्ज बनता है जो आपको करना चाहिए। प्रोडक्ट रेंज है, जैसे आज यहाँ पे जो मैं बात करूंगा हजार ग्यारह सौ Products आज हमारे पास है एसकेयूज, तो यहाँ पे दस से बीस हजार Products आ सकते हैं आने वाले चार से पांच सालों में। और क्योंकि दे दो मेरे को, दे दो।
और क्योंकि शुरुआत में कोई भी Products लाने में बहुत वक्त लगता है। मुझे याद आती है वो सारी बातें कि पहली बार जब कंपनी ने 2002 में पहली बार वॉशिंग पाउडर और एक टूथपेस्ट और एक साबुन लॉन्च किया था, आज के 18 साल पहले। तो पहली बार किया तो एक जमीन खरीदना, बिल्डिंग बनाना, फैक्ट्री लगाना, मशीन और लेबोरेटरी लगाना, एक काम भी करना बड़ा मुश्किल काम होता था। समझ नहीं है और बहुत बड़ा सेटअप करना है, फिर Products बनेगा कैसे, हर चीज की व्यवस्थाएं जनरेट करनी है। भी वो टूथपेस्ट की ट्यूब किधर से बन के आएगी, उसका रेपर कहाँ तैयार होगा, उसके ढक्कन कहाँ बनेंगे, उसका रॉ मटेरियल कहाँ मिलेगा, और कौन कौन से इंग्रेडिएंट कहाँ से आएंगे, उसके इंजीनियर कहाँ से लाएंगे, और उसके पैकेजिंग कहाँ से होगी, कार्टन कहाँ, लेबल कहाँ, मतलब एक चीज को भी करने में बहुत सारी फजीहत होती थी। आज क्योंकि कंपनी के फैक्ट्रियों में इतना कुछ सेटअप है, ऑलरेडी सब कुछ है, आज कंपनी आज इतने सारे Products बना रही है, तो कंपनी को अगर 50 Products और बनाने पड़े तो पता भी नहीं चलेगा कब बन जाएंगे सर, क्योंकि कंपनी के पास सेटअप है सारा। और यहाँ पे आज कंपनी के पास बहुत बड़ा इंडिया लेवल का बैकअप है, जहाँ पे कंपनी की फैक्ट्रियां हैं, laboratories, machine, engineers, technician, packaging, market की रिसर्च, वो सब कुछ है। अब प्रोडक्ट लाना बहुत आसान काम है। और दूसरी बात है, आज टाई अप हो जाते हैं तो टाई अप होते तो एकदम 50-100 Products, 200 Products, 500 Products हमारे लिए काम करना आसान होगा। हमारे बीच में हमारे जो पार्टनर्स हैं, आप अगर बात करता हूँ मैं Nutricharge की, एक बहुत सॉलिड पार्टनर हमारे बीच में है। आज उनके 23 Products हमारे पास है जिनको हम मार्केट करते हैं। वो अपने आप में इतने सक्षम है कि वो 23 के Products की सीरीज को 50 में, 100 में, मल्टी सीरीज में, मल्टी का मतलब न्यूट्रिशन के अलावा और किसी और सीरीज में जाना और हमारे साथ एसोसिएट बनाए रखते हुए वो 100, 200, 500 Products ला दे तो कोई बड़ी बात नहीं है। ये न उनके लिए बड़ी बात है ना आपके लिए काम करना बड़ी बात है। मैं आपको थोड़ा आज ये ना विजन कराना चाहता हूँ कि आज आप किस बिजनेस में हैं। कई बार ना लोग सोचते कि यार मैंने ज्वाइन किया, केवाईसी कराई, 1000 रुपए का प्रोडक्ट खरीदा, यार ये क्या है। आपको मैं ये चाहता हूँ कि आपको ये पता चले कि ये जो केवाईसी हुई है ना, ये वो मंत्र आपके हाथ में आ गया है, वो एक फार्मूला आपके हाथ में आ गया जहां पे दुनिया की सबसे ताकतवर, सबसे पावरफुल कंपनी को आप यहाँ पे काम करके अंजाम तक पहुंचाने वाले हो। यहाँ पे इस बिजनेस के माध्यम से, इस सिस्टम की ताकत से आप आपके जीवन के तमाम के तमाम सपने और आपके और आपके साथ पुश्तों तक के बड़े आराम से पूरे कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे देखिए कई बार होता है ना कि हम लोग जो है हमारा एकदम विचार नहीं बन पाता, एकदम हमें ख्याल नहीं आ पाता कि हम करोड़पति बन जाएंगे क्या, और ये स्वाभाविक सी बात है। देखो मैं आपको एक बार क्या, मैं अगर 100 मीटिंग भी कर दूंगा ना तो दिल में एकदम ख्याल नहीं आएगा मैं करोड़पति बन जाऊंगा। लेकिन जब हम काम करना शुरू करते हैं, फिर धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, तो फिर भरोसा पैदा होता है, फिर आगे की सोचते हैं, फिर जब थोड़ा और भरोसा पैदा होता है हम थोड़ा और आगे की सोचते हैं। और बिल्कुल जायज बात है, आप अपनी जगह ठीक है, लेकिन अगर आप मुझे जरा सा भी अपना मानते हैं तो मैं 20 साल आगे हूँ, है ना भाई। आज आप हो सकता है आप में से बहुत सारे साथी नए होंगे, आज बहुत सारे ऐसे ऐसे साथी होंगे जिनको अभी काम करते हुए 2-3 महीने हुए होंगे और 6 महीने होंगे, 1 साल हुआ होगा या 2 साल हुआ होगा।
लेकिन आप, क्योंकि मैं अगर आपका परिवार का एक सदस्य और आपका एक मुखिया हूं तो आपको मैं 20 साल आगे का हूं, मुझे आगे के 20 साल दिखाई देते हैं और मैं आज अपनी आंखों से आपको वो दिखाना चाहता हूँ। कंपनी बहुत बड़े बड़े ब्रांड के साथ टाई अप करती है और ऐसे पार्टनर्स हमारे पास होते हैं जो वो अपने आप में उनमें वही पॉलिसी होती है जो rcm देना चाहता है। हर किसी के साथ टाई अप नहीं करती, कोई भी कंपनी उठा के लिया ऐसा नहीं है। यानी जिनके बिल्कुल मार्केटिंग पॉलिसी का तरीका जिसमें अपनापन हो, जो Products की ट्रेनिंग्स भी कराए, जो सर्विस भी दे, सपोर्ट भी दे, हर तरह से मदद करे, ऐसे पार्टनर्स कंपनी हमारे साथ रखती है, ताकि मार्केट में कल हमारे किसी और तरह का चैलेंज नहीं है। आज अगर आप Nutricharge का प्रोडक्ट पे काम करते हो, उसके बाद न्यूट्रिशन सीरीज में आपके सामने दुनिया की कोई भी कंपनी टिकती नहीं है, मतलब कोई टिकने का सवाल ही नहीं है सर, क्योंकि वो Nutricharge नहीं है, वो rcm का एक बिल्कुल पार्टनर ऐसा है जो कहते हैं ना दो दिल एक जान वाला हिसाब किताब है। Good Dot हमारे पास एक ऐसा पार्टनर है जो हमारे को एक ऐसी बेहतरीन सीरीज देता है जो मार्केट में किसी और के पास मिलती नहीं है। आप टाटा बिरला अंबानी के स्टोर पे चले जाओ, साला वहां नहीं मिलता प्रोडक्ट जो आपको rcm के प्लेटफॉर्म पे मिलता है, क्योंकि वो पार्टनर है, वो बिल्कुल एकदम ऐसा पार्टनर हमारा जो हमारे को उस तरह की तैयारी। हेल्थ गार्ड ऑयल है आज हमारे लिए बिल्कुल एकदम जी जान से जब चाहो वैसी मदद मिलती है, जहाँ पे Products को अच्छा देना, सप्लाई को बढ़िया करना, जहाँ पे नए नए पॉलिसीज देना, लगातार ट्रेनिंग करना। देखिए, क्योंकि ये एक बिजनेस जो है ना, ये बिजनेस एक कोई नॉर्मल बिजनेस नहीं है, ये बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बना देने वाला बिजनेस है। वो कहते हैं कि अगर मेरे पास पैसा नहीं है और मुझे पैसा कमाना है तो मुझे अपने मतलब अपनी एफर्ट, अपनी कैपेबिलिटी, अपनी क्षमताएं, अपना ज्ञान, उसका ज्यादा मुझे इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। वो कहते हैं एक बड़ी अच्छी बात मेरे को किसी ने बताई, एक बड़े बड़े अच्छे इंटेलिजेंट आदमी थे, तो उनकी जो बात है मेरे को बड़ी क्लिक भी करी। उन्होंने कहा कि सर जिनके पास पैसा होता है वो पैसा लगा के व्यापार करते हैं, और जिनके पास बुद्धि होती है वो बुद्धि लगा के व्यापार करते हैं। बोले हमारे पास पैसा है नहीं, मतलब उनका उनका मीनिंग जो था ना बड़ा बड़ा प्यारा था कि भाई यार एक बोला आदमी के पास या तो बुद्धि होती, बुद्धि का मतलब बुद्धि, एफर्ट, समर्पण है ना, मतलब सीखने की इच्छा है, ललक, वो जो भी कुछ है वो सारी बातें आ गई, और एक है पैसा। तो बोले यार जो पैसा लगाने वाले पैसा लगा के काम करते हैं, हमारे पास पैसा नहीं, हम तो दूसरा काम करते हैं। तो आप और हम सब लोगों के पास क्या है, हमारे पास पैसा नहीं है, लेकिन पैसा कमाने की चाहत, वो समर्पण, वो अमीरों के ख्यालात, वो बड़े सपने, वो सिस्टम की पावर, वो आपको उतना ही धनवान बना सकते हैं जितना एक पैसे वाला अपने आप को धनवान बनाने की सोचता है। बल्कि अगर मैं rcm के बारे में बात कहूं तो आप आने वाले पांच सालों में हिंदुस्तान के बड़े बड़े अच्छे अच्छे बिजनेसमैन को पीछे छोड़ दोगे आप। इसका तरीका ही कुछ ऐसा है। यहाँ पे इस तरह से आने वाले वक्त में बहुत सारे ब्रांड्स हमारे बीच में आने वाले हैं, बहुत सारे ब्रांड्स जो कि आने वाले पांच सालों में आपको दिखाई भी देंगे। अब ये 2021 में कंपनी ने एक बड़ा गजब का ऐसा धमाकेदार ऐसा तोहफा दिया कि रात को सर्दी के मौसम में भी रात को दो बजे, तीन बजे, चार बजे लोगों ने मीटिंग करना शुरू कर दिया। ऐसी ठंड जहाँ पे कहते हैं ना कि कोहरे में किसी को एक दूसरे को एक दूसरा दिखाई नहीं दे, सड़क पे कोई जा नहीं पाया, लेकिन रात को उसके बावजूद दो दो तीन तीन बजे पूरा हिंदुस्तान जाग पड़ा। तोहफा इतना कमाल का था। क्या है तोहफा?
कि जनवरी 2021 से जून 2021 तक, देखो इस तोहफे के दो फॉर्मेट है, लेकिन मैं दूसरे फॉर्मेट की भी बात नहीं करूंगा, मैं अभी आज मैं एक ही फॉर्मेट की बात करूंगा। वो बात क्या है कि जनवरी 2021 तक जून 2021 तक जो छह महीने, यानी आज से अगर इस महीने को एक महीना गिनता हूं तो छह महीने तक हमारे को अपनी छोटी लेग में पांच लाख बिजनेस वॉल्यूम जनरेट कर देना है। अब यहाँ पे कई बार किसी को ये लग सकता है कि यार पांच लाख बिजनेस वॉल्यूम करना है, देखो ये ये बिल्कुल मुश्किल नहीं होगा, है ना, बिल्कुल मुश्किल नहीं होगा। और अगर जिन्होंने अगर आज भी ज्वाइन किया ना, आज यानी जनवरी महीने भी ज्वाइन करेगा वो भी कर पाएगा। देखो अगर किसी के दिल में, किसी के दिमाग में एक बार अगर बत्ती जल गई, फिर कुछ वक्त नहीं लगने वाला ऐसा है ना। अगर उसको ये समझ में आ गया कि यहाँ पे मेरे लिए एक साल ही मेरी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव लाने का काम हो सकता है, तो ये एक साल ही भारी पड़ेगा उनके ऊपर। हाँ, यहाँ पे मैं ये नहीं कहना चाहता हूं कि सारी जिम्मेदारी आपकी है, आपकी जितनी जिम्मेदारी है आपसे कई गुना ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी कंपनी आपके साथ कर रही है। कंपनी निर्वाह कर रही है उस बात का, कंपनी आपको उतनी बड़ी तैयारी दे रहा है। हाँ, ये कि समर्पण तो आपको करना पड़ेगा। और पांच लाख की वीकर लेग, जो कि मेरे हिसाब से कोई बड़ा फिगर नहीं है, क्योंकि आपको इस काम को अकेले नहीं करना है, आपको बहुत सारी टीम होती है। और अभी मैं आपको आगे और बताऊंगा जिससे हम ये सब चीजों को कैसे कर पाएंगे। आप धीरे धीरे टीम बनाते हो, नीचे से नीचे के लोगों को शामिल करते हो, उनको सपोर्ट करते हो, उनको ट्रेनिंग कराते हो, उनको मीटिंग में बैठाते हो, उनको ये एवरी मंडे एट पी एम JRCM वाली चीज की थ्योरी को उनके कहते हैं ना कि घोल के पिला देते हो। तो ये कोई काम मुश्किल नहीं है। मैं इससे छोटी पहले मैं बात करना भी नहीं चाहता, छोटे ऑप्शंस कंपनी ने दे रखे हैं, लेकिन मैं नहीं चाहता। देखिए मैं छोटे क्यों चुनूं जब मेरे पास बड़ा काम करने की कुव्वत है, इच्छा है, और मेरे पास अगर अर्निंग की पावर है, मैं दस लाख कमाने के ऑप्शंस को छोड़ के मैं पच्चीस हजार कमाने की मैं क्यों सोचूं? पहले मैं बड़े प्रयास तो करूं, और क्यों नहीं करूं? आपको जो मदद चाहिए वो सिस्टम की तरफ से और कंपनी की तरफ से आपको मिलने वाली है। अब यहाँ ऐसा करने पे जो दो हज़ार इक्कीस का जो तोहफा कंपनी ने जो आपको और मेरे को दिया है वो क्या दिया है कि दस परसेंट से अधिक की ग्रोथ अगर मैं करता हूं जुलाई से लेके दिसंबर तक, सॉरी यहाँ पे गलती से जून लिखा हुआ है, जुलाई से लेके दिसंबर तक है ये, दस परसेंट से मैं अधिक की ग्रोथ कर लेता हूं, क्योंकि जब मैं पांच लाख तक की लेग ले जाता हूं जून तक, तो मेरी जो अनुमानित जो ग्रोथ होगी वो पच्चीस परसेंट मंथली, तीस परसेंट मंथली, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, सत्तर परसेंट मंथली होगी। अब मैं दस परसेंट भी कर लेता हूं आगे, क्योंकि आगे बिजनेस थोड़ा बड़ा हो जाता है, तो कंपनी मुझे क्या तोहफा देती है, आइए थोड़ा सा देखते हैं इस बात को। देखिए यहाँ पे शुरू के छह महीने, यानी कि अभी जनवरी चल रहा है, जून तक हमें काम करना है, शुरू के छह महीने अगर हम काम करते हैं और काम करके हम इस बिजनेस को पांच लाख की छोटी लेग पे ले जाते हैं, अब यहाँ पे कंपनी आपको 10% से ज्यादा का इंसेंटिव देती है और उसके लिए आपको जुलाई, अगस्त और यहाँ दिसंबर तक आपको 10% की मिनिमम ग्रोथ मेंटेन करनी है। अब देखिए, अगर आप अगर गौर से इस ग्राफ को देख रहे होंगे ना, तो आपकी छह महीने की ग्रोथ ज्यादा है, जुलाई से ग्रोथ आपकी कम है, है ना। आपको उतनी नहीं करनी पड़ेगी, कम करनी पड़ेगी। शुरुआत में आपकी ग्रोथ ज्यादा होती है, बाद में आप कम भी करोगे तो आपको ये इंसेंटिव आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। और ये क्या देती है कंपनी कि आपका जो भी कमीशन बनता है टेक्निकल अचीवर का, अब देखो आपको शायद हो सकता है कि किसी को कहे कि यार कोई कहता है कि मुझे नहीं मालूम कि क्या देता है, क्या देती है कंपनी, कितना आता है, ये तो वैसे आता होगा, सबको मिलता होगा। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, 20 साल हो गए मुझे काम करते हुए, 20 साल में कंपनी ने आज तक कभी भी किसी महीने के कमीशन में एक रुपया एक्स्ट्रा नहीं दिया। ऐसा नहीं कि मुझे नहीं दिया, किसी को नहीं दिया, करोड़ों लोग आ गए, एक रुपया, एक रुपये का चेक आज तक कभी कंपनी ने नहीं दिया। अगर अगर ना चेक बनाओ नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का, तो नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे पे ही अटका दिया, है ना, उसको भी 10 लाख नहीं होने दिया, आज तक एक रुपया नहीं दिया। लेकिन कंपनी आज आपको एक महीने का चेक आपको एक्स्ट्रा एक डबल चेक देना चाहती है। और वो चेक क्या है कि आपका 1 लाख है तो 2 लाख हो जाएगा, 2 लाख है तो 4 लाख हो जाएगा, 4 लाख है तो 8 लाख, वो आपका कुछ भी हो सकता है। ये आप कहां तक ले जाना चाहते हैं आपके ऊपर है। जून 2021 अगर आप इस ग्रोथ को मेंटेन करते हो और अगर आप अपनी ग्रोथ को 10 की जगह 15% मेंटेन कर लेते हो, जो कि मैं नहीं समझता कि किसी भी एक अच्छे समर्पित व्यक्ति के लिए मुश्किल काम है, और 15 कर लेते हैं तो फिर यहाँ पे कंपनी आपको जो दुगने की जगह यहाँ पे 3 गुना पैसा देती है। यानी अगर आपका चेक अगर 1 लाख का है तो वो चेक बढ़ के 1 लाख की जगह 3 लाख हो जाएगा। वही कंपनी जिसने 1 रुपया नहीं दिया, यहाँ 3-3 गुना, मतलब आपके ऊपर विशेष मेहरबानी है। और यहाँ पे मैं आपको सच बताऊं, वो विशेष मेहरबानी आपके ऊपर है तो हम सबके ऊपर भी है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा नहीं कि किसी को छोड़ा कंपनी ने। कंपनी ने कहा ए टू जेड पूरा हिंदुस्तान सारे के सारे आ जाए। किसी ने सवाल पूछा कि सर अगर 1 लाख लोग अगर ऐसा कर ले तो कंपनी कहती कोई बात नहीं, है ना, हम सब कुछ हम तैयार है पूरे उसके लिए ना। बोले अगर कल मान लिया अगर कंपनी को अगर 1000 करोड़ रुपए बांटने पड़ गए तो बोले कंपनी को कहती कोई बात नहीं सर यार, आप ही का बिजनेस है, आप ही का पैसा है, है ना। यानी यहाँ पे कंपनी की तैयारियां इतनी जबरदस्त है और तोहफा इतना कमाल का है। कंपनी कहती देना तो 1 साल के लिए ना, लेकिन 1 साल आप काम तो करो ऐसा। और जून तक अगर हम काम करते हैं और अगर अपनी ग्रोथ को यहाँ पे 15% की जगह अगर मैं 20% मेंटेन कर देता हूँ तो यहाँ पे आपकी जो इनकम होती है वो 4 गुना हो जाती है। यानी 1 लाख का चेक आपका वो 4 लाख हो सकता है, 2 लाख है तो 8 लाख हो सकता है, 5 लाख है तो 20 लाख हो सकता है, 50 लाख है तो 2 करोड़ हो सकता है, 1 करोड़ का है तो 4 करोड़ हो सकता है। मतलब यहाँ पे कंपनी ने पूरा खाता खोल दिया है, है ना। यहाँ पे कहीं कोई किसी तरह की रोक टोक कंपनी ने नहीं लगाई है। सिलसिला यहाँ पे खत्म नहीं होता है ना, सिलसिला यहाँ पे खत्म नहीं होता है। और कंपनी कहती है कि अगर आप अपनी ग्रोथ को अगर 5 गुना मेंटेन कर लेते हो तो यहाँ पे आपको कंपनी 5 गुना पैसा देती है। यानी ये 5 गुना तक पैसा देने की कंपनी तैयारी आपके लिए लेके आई है। अब मुझे बताने की जरूरत नहीं कि आपके चेकों की साइज क्या हो सकती है, लेकिन मैं आपको एक एहसास कराना चाहता हूं कि 2021 में करोड़ों के चेक आएंगे। उसी कंपनी से जो नमक बेच रही है, उसी कंपनी जो एक रुपए का शैम्पू का पाउच बेच रही है, उसी कंपनी से जो बहुत सारे लोग कहते हैं यार ये नमक तेल मसाले आटे इसमें पैसा कहाँ आएगा, लेकिन मैं कहता हूँ भैया तेरे को भी मालूम नहीं है कि ये नमक तेल मसाले और आटे तो हिंदुस्तान में मुकेश अंबानी बेचता है, दुनिया का सबसे रईस आदमी है हिंदुस्तान में आके बेच तो दाल धनिया मसाले मिर्च रहा है भाई सब, क्योंकि सबको पता है कि इसकी पावर बहुत बड़ी है। हाँ, लेकिन समझना पड़ेगा लूटने के लिए ये प्रोडक्ट नहीं है, ये आम आदमी के लिए Products है और इनसे प्रोडक्ट को लूटा नहीं जा सकता, ये दूसरा कोई कंपनी कर नहीं सकती। हाँ, कि करोड़ों लोगों घरों करोड़ों लोगों के घरों में जाया जा सकता है और वही काम कंपनी आपके बीच में करने वाली है। कंपनी पैसा बांट रही है, अब लेना और नहीं लेना ये आपको तय करना है। मतलब मैं आपको सचमुच ईमानदारी से बताना चाहता हूँ कि ये बात मैं आज आपको मोटिवेट करने के लिए बिल्कुल नहीं कहना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि इसकी एक ठोस योजना बनाइए, अपने सीनियर अपलाइन के साथ, अपने सीनियर साथी के साथ बैठिए। भले अगर आपने आज ही ज्वाइन क्यों नहीं किया हो, उसको बोलिए भैया मुझे ये पैसा चाहिए, है ना, मुझे पैसा चाहिए, ये क्या प्लान है, ये क्या दिया तोहफा एक साल के लिए जो कंपनी ने जो ये इंसेंटिव पॉलिसी डिक्लेयर की है, मुझे इसके बारे में जानना है और मुझे इस पर काम करना है, क्योंकि ये तोहफा आपको केवल इस साल के लिए मिला है। <clears throat> एक साल का पूरी जिंदगी ऐशो आराम। देखिए ये बात मैंने ना, अगर जब आपने मेरी एक मीटिंग देखी होगी तो ये मीटिंग जो कि पिछले महीने में मैंने की थी, पिछले महीने नहीं सॉरी एक तारीख को जो मीटिंग की थी, एक दिन पहले दिन पहले जनवरी को, और ये वाली टाइटल ये वाली स्लाइड मैंने उसी दिन दिखाई थी आपको, और तब तक कंपनी की घोषणाएं रिलीज नहीं हुई थी कि कंपनी क्या क्या करेगी। लेकिन क्योंकि मैं एक तो थ्योरी लेके चलता हूं और एक प्लानिंग करता हूं कि एक साल कुछ ऐसा करेंगे, और वो जब ये बात मैंने कही थी तब ये कंपनी ने जो एक साल में इंसेंटिव देके चेक को पांच गुना दे देगी, ये बात लागू नहीं हुई थी, इसका मुझे इल्म तक नहीं था, मुझे पता तक नहीं था। लेकिन मैं फिर भी उसके बिना कुछ ऐसी तैयारी आपके बीच में करना चाह रहा था, और ऐसी तैयारी है, मतलब आज भी है मेरी, कि उसके बिना भी एक साल कुछ ऐसा करना है कि हमें पूरी जिंदगी काम नहीं करना पड़े। एक साल में बिजनेस को बड़ा करना है, स्टेबल करना है, लॉकिंग करनी है, मजबूत करना है, ताकि हम लोग एक साल में बहुत बड़ा काम ऐसा कर लें कि पूरी जिंदगी का काम हमारा एक साल में पूरा हो जाए। लेकिन ये देखिए ना, कहते हैं ना कि कोई बात जब मुंह से निकलती है तो ऊपर वाला कहीं सुन लेता है, और ऊपर वाले ने टीसीजी के दिमाग में बात घुसा दी गई या K.C. Chabra ने कोई बात बोल दी है और उसको पूरा करने के लिए कोई साथ में मदद के लिए कुछ ना कुछ कर दो। दो तारीख को एक नया तोहफा रिलीज कर दिया कंपनी ने, जो अभी मैं आपको आगे बीच में शेयर करूंगा। और पता चला कि जब हमने उस पर काम किया, उत्साह इतना जबरदस्त था और काम करना स्टार्ट किया, और थोड़े दिनों बाद फिर एक नया तोहफा, जो ये आपका तोहफा आपके हाथ वाला, ये फिर रिलीज कर दिया।
अब मैं यहाँ पे आपको बात कहना चाहता हूँ कि देखो अभी यहाँ पे अगर आपको वाकई बहुत बड़ा काम करना है, बहुत बड़ा करना चाहते हैं आप, तो लोगों को आप बड़ी थ्योरी पे लाइए, बड़े व्हीकल में बैठाइए, बड़ी यात्रा में शामिल करिए और मजबूत बिजनेस करके और पूरा सपोर्ट करिए और उनको कन्वर्ट करिए इस ट्रैक पे लाने के लिए, है ना। जो ट्रैक अभी मैं आपको बताने वाला भी हूँ, या तो उस ट्रैक पे लाने के लिए आप उनको तैयार करिए जो उस सिस्टम से काम करे। क्योंकि मेरा 20 साल का तजुर्बा क्या कहता है कि जो लोग सिस्टम से काम नहीं करते हैं वो फिर परेशान बहुत करते हैं। परेशानी का कारण वो खुद ही बन जाते हैं, क्योंकि वो देखो कोई भी आदमी बिना काम के तो पैसा कंपनी से नहीं मिल सकता। सिस्टम की ट्रैक अभी मैं आपको आगे थोड़ा सा एक और एक जो पूरा जो पटरी है वो मैं भी आपके सामने शेयर करूंगा। उससे नीचे कोई चलता है तो फिर वो आपके लिए कोई खतरे की घंटी है। घंटी का मतलब आपके बिजनेस को स्लो कर देगा और आपके लिए बहुत बड़ा नुकसान का कारण बन जाएगा। तो या तो लोगों को ट्रैक पे लाइए, सिस्टम पे लाइए, और नहीं तो फिर उनको बोलिए कि सर आप आजाद हो, आप फ्री हो मेरी तरफ से, आप अपनी इच्छा से मर जाए जो करिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, है ना। लेकिन अगर आप मेरे साथ काम करना चाहते हैं तो समय आपका भी कीमती है और समय मेरा भी कीमती है। मैं आपका समय खराब नहीं करना चाहता और अपना भी खराब नहीं करना चाहता हूँ। तो आप या तो काम करते तो मेरे तरीके से काम करिए, मैं आपकी पूरी मदद करूंगा। तो मदद उसकी करिए जो सही तरीके से काम करना चाहता हूँ। कहते हैं ना चैलेंज ले कि या तो चैलेंज ले और या चैलेंज दो। देखो अभी ये बिजनेस चैलेंज का है, अब ये ना ये बिजनेस कोई नॉर्मल बिजनेस नहीं रहा है। यहाँ पे अब ये करना आपके लिए जरूरी भी है। और मैं आप सबको एक बात कहना चाहता हूँ कि 2021 में अगर कोई कहता है कि सर क्या हो जाएगा, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्या हो जाएगा। वो चैलेंज में आपको तो मैं आपको देना चाहता हूँ। या तो कोई मुझे बोले सर कि मैं ये करके दिखाऊंगा, और जो मदद चाहिए, जो सपोर्ट चाहिए, जो ट्रेनिंग, सेमिनार, कंपनी की तरफ से जो भी व्यवस्थाएं चाहिए, वो सब कुछ उनको मिलेगा। लेकिन एक लक्ष्य बनाओ कि सर मैं ये कुछ करने वाला हूँ। और अगर कोई कहता है कि ये मुमकिन नहीं है, ये शायद नहीं हो पाएगा, तो मैं आपको नाम गिनाऊंगा या मैं आपको बताऊंगा कि इतने लोगों को मैं करके दिखाऊंगा कि ये लोग कहाँ तक पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पे जब तक हम लोग है ना कहते हैं युद्ध के मैदान में, जब तक आप उस युद्ध की तैयारियों के साथ नहीं उतरते हो, तो ये भी कुछ बिजनेस ऐसा ही है जहाँ पे आपको पूरी तैयारी के साथ कूदना चाहिए। संगत बदलो। अब देखो बदलना जरूरी है क्योंकि करोड़पति बनने वाले तरीके में अगर आए और आप अगर पुराने तरीके से जिनके लोगों के उस बीच में उठते बैठते हो तो वो कभी भी आपको बढ़ने नहीं देंगे। वो कहते हैं ना आपकी टांग खींच खींच के आपको छोटा कर देंगे। सर संगत बदलो, और ये जो मीटिंग आपको जो मिलती है, इस मीटिंग में आप लोगों को लाइए, ये बड़ी संगत आपको देती है। इसका वीडियो लगातार देखिए आप, और जो लीडर्स है उनके बीच में रहिए, उनसे टच में रहिए, उनके साथ कम्युनिकेट करिए। देखिए हो सकता है आपकी जीवन यात्रा अभी तक 25-30 साल, 40 साल जो भी रही होगी, उसमें आपके बहुत सारे रिश्तेदार होंगे, आपके काम करने वाले साथी होंगे, आप जिन लोगों के बीच में उठते बैठते स्कूल कॉलेज पूरा किया होगा वो होंगे। लेकिन अगर वो आपकी जिंदगी में आपको बड़ी कामयाबी नहीं दिलाते तो यहाँ पे जो अपलाइन है जिससे आपका रिश्ता भी नया नया बना है, भले हो सकता है पंद्रह दिन हो, एक महीना हो, दो महीने हो, लेकिन संगत करिए उनकी। मैं आपको ये दावा करता हूं कि कोई व्यक्ति आपको किसी भी तरह से न नुकसान पहुंचाएगा, न आपको कोई गलत सलाह देगा, न कोई आपको खराब करने के तरीके बताएगा, लेकिन आपको कामयाबी के झंडे गाड़ देगा आपके। लेकिन वो उसका करने के लिए आपको उनकी संगत में रहना जरूरी है। सिस्टम आधारित बिजनेस करो। यहाँ पे आपको कामयाब होना तो कामयाब होने के तरीके मिलते हैं आपको, कैसे काम करोगे। अभी कुछ चीजें मैं आपको आगे शेयर करने वाला हूँ। अपना दिमाग मत लगाओ, अपना जुगाड़, जितना ज्यादा अपना दिमाग लगाओगे आप परेशान हो जाओगे। ज्यादा बेस्ट है, ज्यादा बढ़िया है कि आप जो सिस्टम बता रहा है उसमें शामिल हो जाओ और सबको उसमें शामिल करते जाओ, तो आप फ्री हो जाओगे, आप रिलैक्स हो जाओगे। लीडरशिप इंप्रूव करो, यानी कि आप थोड़ा सा जिम्मेदारी लो ताकि आप खुद अपने कामों को अंजाम दे पाओ। यहाँ पे अगर हमारा काम करने का तरीका जो होता है कि अभी तक हम लोग क्योंकि गोल सेट करके काम नहीं करते, इनडिसिप्लिन वे में काम करते हैं, तो कभी पाँच हजार का बिजनेस किया, कभी तीन हजार किया, कभी दो हजार किया, कभी फिर पाँच हजार किया, ऐसे कम ज्यादा हम करते रहते हैं क्योंकि हमने कभी गोल सेट नहीं किया। और गोल सेट नहीं किया तो यहाँ पे अब हमारा जो बिजनेस का ग्राफ है वो ग्राफ कुछ ऐसे चलता है, लेकिन यहाँ पे कंपनी आपको क्या कह रही है कि अब आपको अगर काम करना है तो अगर आपको ये ग्रोथ की पॉलिसी लाओगे तो हम आपको पांच गुना पैसा दे देंगे। आदतें बदलनी पड़ेगी, है ना, हर महीने का गोल सेट करना पड़ेगा। अब आप जिस भी मुकाम पे आपको यही लेवल आपको ग्रोथ वाले पॉलिसी पे आपको आना पड़ेगा। प्राथमिकताएं लाओ आप। मैं अगर आपको ये कहूं कि आप अपने जीवन में जो भी कुछ काम करते हो, आपकी हो सकता है एक नौकरी हो, आपकी हो सकता है एक दुकान हो, आपका हो सकता है कोई सप्लाई का काम हो, आप हो सकता है खेती करते हो, आप सिर्फ ये देखिए कि आप अपने जीवन में जितने भी काम आप करते हो उन सब में सबसे अमीर बनाने का कौन सा रास्ता है आपके पास। ऐसा कौन सा तरीका जो आपको एक पचास लाख की कार दिलवा दे, ऐसा कौन सा तरीका जो आपको जीवन भर घर में हर महीने इनकम आने का रास्ता खड़ा कर दे, ऐसा कौन सा तरीका जो मुकाबले में दुनिया के बड़े बड़े उद्योगपतियों को पीछे छोड़ दे, ऐसा कौन सा तरीका है जो आपको देश दुनिया घुमाना सिखा दे, तो वो आपको समझ में आएगा कि rcm के अलावा दूसरा कोई तरीका नहीं है। जब तरीका इतना बड़ा है तो प्राथमिकता फिर इसको देनी पड़ेगी। अगर हम प्राथमिकता में अगर नौकरी को देंगे तो ये मान के चलिए rcm बड़ा नहीं होगा, नौकरी बड़ी हो जाएगी। हम जितने जिस काम को समय देंगे काम तो वही बड़ा होगा ना। तो अगर मुझे अगर rcm को बड़ा करना तो मुझे समय भी rcm को देना पड़ेगा। अब क्योंकि यहाँ पे अमीर बनाने का तरीका है, यहाँ पे अब आपका हर एक महीना या हर एक हफ्ता नहीं, हर एक दिन नहीं, हर एक घंटा नहीं, अब आपका हर एक एक मिनट कीमती हो गया है। हर एक एक मिनट में आपको अपने कामों को अंजाम तक पहुंचाना चाहिए। अभी यहाँ पे अगर आप, क्योंकि तरीका ऐसा मिला है जिसमें आपकी पूरी टीम पूरी एनर्जी के साथ काम करती है, अगर आप सिर्फ बीस परसेंट भी एफर्ट करोगे तो आपको अस्सी परसेंट रिजल्ट अपने आप मिल जाएंगे, बशर्ते कि आप सिस्टम आधारित काम करो और नीचे टीम में चीजों को डुप्लीकेट कर दो। अभी जब कंपनी ने इस पॉलिसी को दिया तो पूरे हिंदुस्तान के सभी लोग इस पॉलिसी पे रात दिन एक काम करना शुरू कर दिया, तो मेरा काम तो आसान हो गया ना। यानी कि नीचे काम कंपनी काम करवा रही है, आपको भी इस पॉलिसी पे जब लोगों को लाओगे तो लोग अपने आप इसके ऊपर प्राथमिकता से इस पे काम करना शुरू कर देंगे। बस कुछ एफर्ट आपको करने हैं, सौ परसेंट काम आपको नहीं करना पड़ेगा। लोग कहते हैं पच्चीस परसेंट में ग्रोथ कैसे करूंगा? अरे तुम्हें सिंपल इतना काम करना कि अपनी डाउनलाइन में सबको पच्चीस परसेंट ग्रोथ वाली पॉलिसी बताओ, उनको आश्वासन दो, उनको तरीका दो। जब नीचे वाले करेंगे आपका तो अपने आप ही हो जाएगा काम, तो नीचे वाले करेंगे। तो आपको थोड़ा काम करना पड़ेगा, बाकी का काम आपका अपने आप होना लगेगा। कहते हैं करोड़पति बनना कितना वक्त लगेगा, पांच गुना चेक लेना कितना वक्त लगेगा। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कितना वक्त लगना चाहिए। सब कुछ 2021 में कर देना। आप जीवन में जो कुछ चाहते हो, है ना, आप जो कुछ चाहते हो आप सब कुछ सोचो, लेकिन 2021 में सब कुछ कंप्लीट करो। आप आप ऐसे मान के चलोगे 2022 आएगा ही नहीं, सोच लो आप ऐसे ना, है ना, वो 2022 आएगा बट काम करने के लिए नहीं आएगा, वो घूमने फिरने के लिए आएगा, मौज मस्ती करने के लिए आएगा, ऐशो आराम के लिए आएगा, परिवार को घुमाने के लिए आएगा, दादा दादी को तीर्थ यात्रा कराने के लिए आएगा। आपका एक साल में आप ऐसा काम कर लो कि इतना सिक्योर हो जाए, आप टीम में इतना बड़ा टीम बिल्डिंग कर लो कि आपकी टीम में लोग नीचे अपने आप काम कर रहे होंगे, लोग Products यूज कर रहे होंगे और आपका काम आराम से हो रहा होगा। और 2021 के लिए अभी आपके पास जो जनवरी से अगर मैं बात करता हूँ तो बारह महीने, बारह महीने कह लो, साढ़े ग्यारह महीने कह लो, ये आपके पास वक्त है। हाँ ये है कि अगर आप यहाँ पे कोताही करोगे तो आपको एक साल की जगह फिर पांच साल काम करना पड़ सकता है। ग्रोथ आखिर होगी कहाँ से? ग्रोथ हमारी होती है दो जगह से, एक होती है नेटवर्क से, एक होती है रीपर्चेज से। यानी हम ज्यादा से ज्यादा लोगों की टीम बनाते हैं, नेटवर्क बनाते हैं, और दूसरा हम ज्यादा से ज्यादा खरीदारी करवाते हैं। नेटवर्क, आइए नेटवर्क के बारे में थोड़ी बात करते हैं हम लोग। यहाँ पे मैंने एक थ्योरी दी थी आप सब लोगों को, और इस थ्योरी का नाम है चार महीने में चार लेवल। ये थ्योरी हमने दी थी दिसंबर महीने में, और लोगों ने इस पे काम करना शुरू किया, मतलब बढ़िया काम करना शुरू किया। और ये थ्योरी ऐसी कमाल की है, इसमें आपका कुछ नहीं जा रहा, लेकिन ये आपको दुनिया के कहते हैं ना कि वो सपने आपके जीवन में पूरे करा देगी जो शायद आपने जो अभी ऐसे सोचते भी डर लगता है। मतलब ये अमीर बनने का गारंटेड रास्ता है। ये वो ऐसा हवाई जहाज है जो जिसको जिसकी उड़ान सबसे ऊंची होती है। दिखता ये क्या ना, काम छोटा है, परिणाम बड़ा है इसका। ये चार महीने में चार लेवल की थ्योरी क्या थी कि नवंबर महीने में जिसका जो लेवल था, दिसंबर महीने में उसको उससे अगले लेवल पे आना था। अब क्या क्या लेवल है वो अभी मैं चर्चा आपके सामने कर रहा हूं।
जनवरी में उससे अगले सीढ़ी पे आना था, फरवरी में उससे अगली सीढ़ी पे आना था, मार्च में उससे अगली सीढ़ी पे आना है। ये चार सीढ़ियां चढ़नी है आपको। यानी नवंबर महीने में जो लेवल था, अब यहाँ पे अगर नवंबर निकल गया, अब दिसंबर भी निकल गया, तो अब यहाँ पे जनवरी महीने में दूसरी सीढ़ी किसी को पूरी करनी है, क्योंकि अब यहाँ पे दिसंबर निकल चुका है। ये चार महीने के चार लेवल मार्च के महीने तक निर्धारित है। और जो भी लोग ऐसा करेंगे उनका अच्छा सा सेलिब्रेशन होगा। और ये आदत बनाने की हमारी पूरी तैयारी और अच्छी व्यवस्था है, जिसके ऊपर सभी लोग बहुत तेजी से काम कर भी रहे हैं। और ये थ्योरी क्या है कि ये आपको सौ परसेंट ग्रोथ देती है। देखो ये बात तो मैंने दिसंबर महीने में बताई आपको, और हालांकि मेरी हमेशा शुरू से ये आदत रही है कि मैं आपको एक सिस्टम आधारित चीजें बताऊं। अगर आप हम उस पर काम करते हैं तो हमारे लिए काम थोड़ा सा आसान हो जाता है। ये सौ परसेंट ग्रोथ का फार्मूला है। कंपनी दस परसेंट में पैसा डबल दे रही है, तो सौ परसेंट की आदत अगर आपने डाल दी टीम में तो आपको दस परसेंट क्या पच्चीस परसेंट ग्रोथ को भी मेंटेन करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन पहले आपको इस थ्योरी को ज्यादा तेजी से काम करने के लिए अपने को मैदान में कूदना पड़ेगा और आदत डालनी पड़ेगी। एक एक व्यक्ति के अंदर आदत डालनी पड़ेगी कि चार महीने में चार कदम। जो जो लोग ऐसा कर रहे हैं उनको आप सेलिब्रेट करिए, उनको आप उनको मतलब संबोधन करिए, उनको आप व्हाट्सएप पे उनको कॉन्ग्रेचुलेट करिए, उनको अपनी छोटी छोटी मीटिंगों में आप उनको एक अलग जगह दीजिए। आप इन्हें ये देखो, ये छोटे छोटे काम है। प्रॉपर काउंसलिंग करिए, याद दिलाइए कि आपका दूसरा लेवल है, आपका तीसरा लेवल है। लेकिन ये अगर काम आपने कर लिया, आपके लिए काम बहुत आसान हो जाएगा। ये चार लेवल क्या है, आइए थोड़ा सा इस पे थोड़ी सी चर्चा इसके ऊपर कर लेते हैं। ये है पहला लेवल। पहला लेवल क्या है? पांच हजार, यानी पांच हजार बिजनेस वॉल्यूम, ये आपका लेवल है, ये टारगेट आपका। यानी कोई भी कंपनी किसी को भी अगर बिजनेस करने के लिए, काम करने के लिए अगर कोई बताती है तो पहला टारगेट क्या हुआ? पांच हजार बिजनेस वॉल्यूम। मतलब इससे छोटा कोई टारगेट हो सकता है? और ये पांच हजार भी कैसे करना है कि आप कुछ लोगों को ज्वाइन करा के पांच हजार के लेवल पे कंप्लीट कर दो। अब यार लोग कहते हैं यार ये तो आप हमारी बेइज्जती कर रहे हो। बोले यार पांच हजार का ये भी कोई टारगेट हुआ? बोले टारगेट का मतलब आप पचास हजार बोलो, एक लाख बोलो, बात समझ में आती है, ये क्या टारगेट हुआ? मैंने कहा साहब देखिए बात ऐसी है कि बोलने के लिए कुछ भी हो सकते हैं, प्रैक्टिकल करने की बात है। और मैं ऐसे टारगेट के बारे में बात करना चाहता हूं जिसमें हिंदुस्तान का कोई आदमी मना कर ही नहीं पाए। और अगर वो मना करता है तो फिर आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आपके लिए कौन आपके लिए फिट बैठता है ना। पांच हजार छोटा सा टारगेट है और कोई भी आदमी बड़े आराम से दो लोगों को ज्वाइन करा के अगर अपने घर में दो दो हजार रुपए की खरीदारी करा देता है तो आपका छह हजार हो जाता है, यानी पांच हजार का लेवल आपका पूरा पूरा कंप्लीट हो जाता है। देखो आपको भीड़ लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका काम आसान हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कौन कमिटेड है। अभी क्या होता है, कई बार हम बहुत सारी भीड़ ले आते हैं। भाई जो कंपनी आपके लिए करोड़ों अरबों रुपए के सेटअप लगा के प्रोडक्ट बना रही है और अगर उनके घर में Products RCM के नहीं आए और किसी और कंपनी के आए तो फिर इससे फायदा क्या हुआ?
इसलिए यहाँ पे आप थोड़ा सा अच्छे लोगों का चुनाव करिए, अच्छे लोगों करेंगे तो काम बहुत आसान हो जाएगा। पहला टारगेट बहुत आसानी से पूरा हो जाएगा। दूसरा टारगेट क्या है, दस हजार का बिजनेस करना है। अब देखो, अगर मैं यूं बोलूं आपको कि भी आपने जो पहले किया, आपने अपनी टीम में दो लोगों का टारगेट सेट करो, पांच पांच हजार का बिजनेस करना है। पहले मैंने आपका सेट किया, अब आपने अपनी टीम का सेट किया, पांच पांच हजार का बिजनेस करवाओ, आपका दस हजार अपने आप हो गया। अब काम कौन कर रहा है, नीचे वाले। आप क्या करो, मदद। तो आप लोगों की मदद करोगे, आपका काम आसान हो जाएगा। तो पहले पांच करो, फिर पांच पांच करवाओ, आसान हो गया, इजी सिंपल। और अगर किसी का दिसंबर का महीना निकल चुका है तो जनवरी महीने में वो दस हजार का लेवल कंप्लीट करे, ताकि इस यात्रा को वो समय पे पूरा कर पाए और उनको सम्मानित कर पाए हम लोग, जो कि मई महीने में इनका एक बड़ा सेलिब्रेशन प्रोग्राम हम जो करने जा रहे हैं उसमें हम उनको शामिल कर पाए। तीसरा टारगेट क्या है, तीसरा टारगेट है बीस हजार का। यानी अगर मैं अब इसको थोड़ा ऐसे बोल दूं कि पहले मैंने पांच हजार करो, दूसरे महीने पांच पांच करवाओ, तीसरे महीने उनसे पांच पांच करो, यानी आप पांच करो पांच करवाओ, पांच करो पांच करवाओ, पांच करो पांच करवाओ। बस अगर यही थ्योरी आप जो मिले उसको यही थ्योरी दे दो कि भैया पांच हजार का टारगेट पूरा करो और टीम में आए उनका पांच पांच करवाओ, और उनको भी आप यही बताते जाओ, बस आपका काम आसान हो गया। ये ऑटोमेटिक सारी गाड़ी चल पड़ी। आप डायमंड जाने तक आपको दूसरा कोई और फॉर्मूले की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको हंड्रेड परसेंट डुप्लीकेबल है। मर जाए जितनों को लाओ, एक चीज सिखाओ, है ना। चार महीने में चार कदम की थ्योरी पे आप अगर काम कर लिया आपने, आपको कोई टारगेट आपका बड़ा नहीं लगेगा, सारे टारगेट छोटे हो जाएंगे आपके पास। तीसरा टारगेट क्या, सॉरी चौथा, चौथा लेवल क्या है, जो चा, चार महीने का चौथा लेवल क्या है, वो चौथा लेवल है चालीस हजार का टोटल बिजनेस। यहाँ पे छोटी लेग आपकी कम से कम दस हजार की होनी चाहिए। देखो बीस बीस हजार की भी हो सकती है और तीस हजार दस हजार की भी हो सकती है, पैंतीस हजार और दस हजार की भी हो सकती है, क्योंकि मिनिमम छोटी लेग आपकी दस हजार की होनी चाहिए। और यहाँ पे अगर आप काम करते हो तो आपकी बड़ी लेग जो है निश्चित रूप से उसमें फिर आपकी जो टीम है वो डुप्लीकेट हो जाती है, काम आसान हो जाता है। नेटवर्क बनाना है तो सबसे आसान काम है। आप अपना दिमाग लगाओगे, अपने तरीके से समझाओगे, लोगों को बात समझ में नहीं आएगी। मीटिंग में लाओगे, लोगों को बात समझ में आएगी। अभी तक मेरा 20 साल का तजुर्बा ये कहता है कि 99% आपके बिजनेस के रिजल्ट सिर्फ मीटिंग से आते हैं। आप जो काम करते हो उससे तो एक ही परसेंट रिजल्ट आते हैं, वो तो आए आते हैं, डुप्लीकेट नहीं होते, एक दिन काम करते हैं दूसरे दिन ढेर हो जाते हैं। लेकिन मीटिंग में लोग आ जाते हैं तो डुप्लीकेट हो जाते हैं, क्योंकि वो सीख जाते हैं, समझ जाते हैं और वो जान जाते हैं कि भाई मुझे लोगों को मीटिंग में बैठाना है। अगर मैं कहता हूँ कि अगर मीटिंग में आते हैं तो आप इस बिजनेस को जितना जानना है वो सब मीटिंग में समझा दिया जाता है। आप, आप देखो पहले दिन सब कुछ नहीं सीख सकते, सारी जानकारी नहीं ले सकते, कैलकुलेशन क्या है, Products क्या है, बीवी एमआरपी क्या है, कंपनियां क्या है और कैसे काम होता है, कैसे Bhilwara company, head office, joining, KYC, अरे सब छोड़ो, आप मीटिंग में लाओ, सब कुछ आसान हो जाएगा। लोग अपने आप जो जो जिसको समझ में आता जाएगा वो सीखता जाएगा, काम करता जाएगा। सर ज्यादा से ज्यादा नए लोगों को शामिल करो आप। देखो ये आपका काम है। देखो नए लोगों को आप अगर अपने तरीके से बताओगे आपकी भाषा उनको समझ में नहीं आएगी। कहते हैं ना कि वो बिजनेस की एक नेचर होती है, जैसे कहते हैं ना एक बाई नेचर। देखो ये ऊपर वाले ने कैसे क्या हिसाब किताब बनाया है ये तो ऊपर वाला जाने। वो कहते हैं ना कि दूध जो है आपको लेने जाना पड़ता है, लेने जाना पड़ता है दूध, क्योंकि दूध आपके घर पे नहीं आता है, है ना। और गलत आदतें तो आपके पास यूं चल के आती है ना, आपकी आदतें ऐसे पड़ जाती है जो आसानी से काम जाता है। तो यहाँ पे अगर आपको नए लोगों को है तो थोड़ा सा मेहनत करके नए लोगों को ज्यादा से ज्यादा मीटिंग में बैठाना चाहिए, बल्कि ये टारगेट होना चाहिए, एक कमिटमेंट होना चाहिए। अगर जो मैंने कहा ना कि एक नया डिस्ट्रीब्यूटर भी अगर चाहे तो जून तक टेक्निकल जा सकता है, बस एक नियम बना ले कि हर हफ्ते में पांच नए लोगों को मीटिंग में बैठाऊंगा, एक महीने में बीस लोगों को बैठा दूंगा। अगर ये काम कर लिया तो गारंटी से जून तक वो टेक्निकल यानी वीकर लेग उसकी पांच लाख हो सकती है, बहुत आसानी से हो सकती है। और इसी साल 2021 में उनका दस लाख रुपए का चेक हो सकता है। 2021 में दस लाख रुपए मंथली चेक पे भी वो, मतलब एक महीने का चेक दस लाख का बन सकता है। ये संभव है, लेकिन आदत तो उनको ठीक करना पड़ेगी। दूसरी तैयारी आती है रीपर्चेज की, यानी कि खरीदारी हमारे बिजनेस में जितनी ज्यादा होगी, क्योंकि यहाँ पे कंपनी की कोई ये स्कीम नहीं है, ये फंडालॉजी नहीं है, है ना, कोई आइडियोलॉजी नहीं है। कंपनी तो माल बेचती है, टर्नओवर से जितना ज्यादा कमीशन बनता है वो कमीशन आपके बीच में बांट देती है। इससे ये आपका बिजनेस स्टेबल है। जितना ज्यादा टर्नओवर आपकी कंपनी का होगा उतना ज्यादा आपका कारोबार होता रहेगा। और एक दिन आप काम करना बंद भी कर दोगे तो Products बिकते रहते हैं, इसलिए आपका इनकम आती रहती है। स्कीम की कभी सिक्योरिटी नहीं होती है, स्कीम तो कभी भी स्वाहा हो जाती है, वो वो भी स्वाहा होती है और आपको भी स्वाहा कर देती है। लेकिन ये Products का बिजनेस है, यहाँ पे आटा, दाल, मसाले, पापड़, अचार, चटनी, धनिया, हींग, मूंग, ये सब चीजें और साथ में हजारों Products जो आने वाले हैं लोगों के घरों में यूज होते रहते हैं, वो यूज होते रहते हैं तो आपका बिजनेस चलता रहता है, आपकी स्टेबिलिटी, आपकी सिक्योरिटी रहती है। अब क्योंकि बात आती है रीपर्चेज की, हम इसको कैसे बढ़ाएं, तो यहाँ पे कंपनी ने एक और तोहफा आपको दिया। वो तोहफा दिया था दो तारीख को, हालांकि ये तोहफा पहले भी कंपनी दे चुकी थी और दो तारीख को 2021 के उपलक्ष्य में एक नया तरीका दे दिया और बड़ा ताकतवर तरीका दे दिया। यहाँ पे क्या है कि कोई भी आदमी चाहे तो इसका एक डिस्प्ले वॉल खोल सकता है, यानी एक स्टोर खोल सकता है, एक दुकान खोल सकता है, घर में दुकान खोल सकता है, और एक ऐसी दुकान खोल सकता है जो अपने आप पे पूरे धरती पे अनूठी है, पूरे विश्व में इस तरह की दुकान कहीं नहीं है। अनूठी इसलिए है कि कोई भी आदमी अपने घर का सामान खरीद के घर के सामान से दुकान चला सकता है, बिना दुकान किराए पे लिए, बिना कर्मचारी, बिना मुनीम रखे, बिना अलग से बिजली का कनेक्शन लिए, बिना अलग से कोई लाइसेंस लिए, बिना कोई फर्नीचर लगाए, बिना कोई खर्चा किए, बिना कोई स्टाफ रखे, यानी कुछ खर्चा खर्चा अठन्नी का नहीं, और दुकान चालू हो गई, न इन्वेस्टमेंट न कुछ। तो यहाँ पे कंपनी ने कहा भाई आप एक चाहो तो डिस्प्ले वॉल यानी एक हमारा स्टोर चालू कर सकते हो। स्टोर चालू करने के लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको एक एप्लीकेशन देनी है जो कि आपके मोबाइल पे एक सिस्टम आ जाता है।
आप स्टोर कोड के लिए अप्लाई करते हो तो अगले एक मिनट के अंदर, यानी जैसे आप वहाँ फॉर्म खोलोगे, खोलते ही वहां पे आप कंपनी पूछ लेगी आपका नाम, आपका किस एड्रेस पे करना चाहते हो, अगले एक मिनट में कंप्यूटराइज सैंक्शन हो जाता है। मतलब कभी ये नहीं पूछा जाता कि आपकी दूरी कितनी है, आपके पैसा कितना लगाओगे, जगह है कि नहीं है, जगह का किराया भाड़ा खर्चा, साइज वाइज कुछ नहीं, नो और नथिंग। बस आपने कहा स्टोर चाहिए, आपको मिल गया तुरंत अगले मिनट के अंदर ही। हाँ, आपकी आईडी यूनिक है, आपने एक स्टोर ले रखा है तो आपको एक आईडी पे एक ही स्टोर मिलता है, आपका एक स्टोर चालू हो गया। <coughs> अब कोड आपको मिल गया, उसके बाद आप इस कोड पे पहला प्रोडक्ट जो खरीदना है, क्योंकि स्टोर मोड पे लाना है आपको, तो आपकी खरीदारी पचास हजार की भी हो सकती है, एक लाख की भी हो सकती है, दो लाख की, पांच लाख की हो सकती है, लेकिन यहाँ पे कंपनी कम से कम दस हजार की खरीदारी से भी आपका स्टोर चालू कर देती है, सिर्फ दस हजार रुपये की खरीदारी से। और पूरे धरती पे इतना छोटा इन्वेस्टमेंट से इतना बड़ा कारोबार हो जाए, ऐसा और कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं। ये कहते हैं ना, जूता पॉलिश करने की पेटी लगाए तो इससे ज्यादा पैसा लग जाता है, पान की दुकान लगाए तो इससे बीस गुना तीस गुना पैसा लग जाता है, ऑटो रिक्शा ऑटो रिक्शा चलाए तो चालीस गुना पैसा लग जाता है। यहाँ पे दस हजार रुपये में एक आदमी दुकान खोल लेता है, सिर्फ दस हजार रुपये में। और देखा जाए तो दस हजार रुपये में आदमी अपने घर के तो सामान खरीद रहा है, दो तीन महीने का इकट्ठा सामान खरीद लिया, चार महीने का राशन खरीद लिया, काम खत्म हुआ। अब स्टोर खोलने का फायदा यह है कि यहाँ पे आपको एक बिलिंग सॉफ्टवेयर मिल जाता है, यानी आप अब खुद अपने जितना चाहे आसपास के लोगों को प्रोडक्ट सेल कर सकते हो और इससे पक्का बिल बना के लोगों को सामान दे सकते हो। अब यहाँ पे कंपनी ने इस स्टोर के साथ में कुछ एक ऑफर और दे दिया आपको। वो ऑफर क्या है कि 1500 बिजनेस वॉल्यूम की खरीदारी अगर स्टोर खोलने के बाद अगर आप हर महीने करते हो, और ये करते हो आप 21 जनवरी से 21 जून तक, मतलब जनवरी 21 से लेके जून 21 तक, अगर आप देखो, अगर नहीं करते हो तो नहीं करते, कोई बात नहीं, कोई जबरदस्ती नहीं है, लेकिन अगर आप करते हो तो यहाँ पे कंपनी आपको 1500 डीपी का एक्स्ट्रा प्रोडक्ट आपको फ्री में दे देती है, यानी आपको प्रोडक्ट्स की और प्राइस और कम कर देती है। अब कई लोगों के मन में आता है कि यार ये प्रोडक्ट्स तो है, कंपनी ने पहले से पैसे ज्यादा ले लिए। देखो ये बात बिल्कुल सही है कि मार्केट में जब भी स्कीमें आती है तो पहले प्रोडक्ट्स को या तो महंगा कर दिया जाता है, या कंपनी कोई माल निकालना चाहती है ना, माल पड़ा पड़ा इकट्ठा हो गया है, निकालना चाहती है तो स्कीम निकाल देती है, या प्रोडक्ट की प्राइस पहले से ज्यादा करके और फिर स्कीम निकाल देती है, या चीजें महंगी होती है उस पर स्कीम निकालती है। यहाँ पे सारी चीजें उल्टी है, न तो कंपनी के पास माल पड़ा है, माल होता ही नहीं है, माल तो कंपनी बना के दे रही है आपको, न प्रोडक्ट की प्राइस ज्यादा है, न कंपनी किसी चीज को निकालना चाह रही है, ऐसा कुछ है ही नहीं। यहाँ पे तो सब कुछ बहुत रीजनेबल है और उसके बाद भी आपको पंद्रह सौ का प्रोडक्ट फ्री दे रही है। वो कहां से दे रही है कि कंपनी अपनी पॉकेट से एक्स्ट्रा पैसा खर्च कर रही है ताकि आप रीपर्चेज बढ़ा पाओ। कंपनी ने कहा यार दो हज़ार इक्कीस में आपको अगर बड़ा काम करना है, हम आपको रिटेल करने का, सेल करने का या वॉल्यूम बढ़ाने का तरीका दे रहे हैं। अब आपकी टीम में जितने ज्यादा लोग ऐसा करेंगे आपका बिजनेस बढ़ जाएगा, आपका बिजनेस एकदम डबल ट्रिपल चार गुना पांच गुना हो जाएगा। आपकी स्पीड दस पंद्रह परसेंट की जगह आपकी बीस तीस पचास परसेंट की स्पीड हो जाएगी।
अब यहाँ पे एक और मुद्दा आता है कि कंपनी कहती है कि सपोज मान लीजिए कोई ये कहता है कि यार मैं तो दस हजार रुपये भी नहीं लगा सकता, मैं दस हजार रुपये नहीं लगाना नहीं चाहता, मेरे पास जगह नहीं है, मैं तो अकेला रहता हूँ, मेरा मैं तो रहने वाला बिहार का हूँ, दिल्ली में एक कमरे में रहता हूँ, दिन भर नौकरी करता हूँ, मेरे पास इतना वक्त नहीं है, जो भी कुछ है, कोई भी, हालांकि एक्सक्यूज किसी भी चीज के हो नहीं सकते, फिर भी अगर कोई भी कारण है तो कंपनी कहती है अगर आप 2000 बिजनेस वॉल्यूम का प्रोडक्ट खरीद लो और अगर जून तक अगर आप ऐसा करोगे तो हम आपको 2000 डीपी का प्रोडक्ट इसमें फ्री दे देंगे, इसमें आपको डिस्प्ले वाल खोलने की भी जरूरत नहीं है। इससे कंपनी का इरादा समझ में आता है कि कंपनी का तरीका ऐसा है कि ऐसी ऑफर हर घर में चले जाए, मतलब किसी को कुछ मतलब ना करने की गुंजाइश बचे ही नहीं। इसके साथ साथ कुछ अलग से ऑफर और मिलती है आपको, जहाँ पे Nutricharge कंपनी की तरफ से आपको अभी कहते हैं सोने के सिक्के की बारिश कर दी उन्होंने, वो आपको बहुत अच्छे तरीके से मात्र 700 बिजनेस वॉल्यूम का प्रोडक्ट खरीदने पे आपको फ्री दे देती है और वहां पे ऑफर आपकी डबल हो जाती है। यानी डबल का मतलब ये कि Nutricharge के 700 रुपए के प्रोडक्ट, 700 बिजनेस वॉल्यूम के प्रोडक्ट्स अगर आप लेते हो तो 700 बिजनेस वॉल्यूम Nutricharge का फ्री मिलेगा और 700 बिजनेस वॉल्यूम का rcm का भी फ्री मिलेगा, यानी डबल धमाका हो गया आपको। मतलब अगर मैं आपको सच बताऊं ईमानदारी से तो ये कई बार ना एक ऐसा लगता है जैसे विश्वास न कर पाए, ऐसी चीजें आप, आज आपके हमारे बीच में है। अब यहाँ पे कई बार किसी के मन में आता है कि यार ये Products कहीं ऐसा तो नहीं कि चीजें कंपनी महंगी दे रही हो। आइए मैं आपको एक प्रोडक्ट का प्राइस कंपैरिजन दिखाता हूं। मैं आपको प्रोडक्ट का प्राइस कंपैरिजन दिखाता हूं। एक ऐसा चैलेंज आपके बीच में है कि जैसे आपके पास अगर जरा सा भी मन में कोई डाउट हो, आपके पास तो चलो हो सकता नहीं होगा क्योंकि आप, आप rcm परिवार से जुड़े हुए हैं और आज इस मीटिंग में बैठे हैं तो आपका कमिटमेंट है। लेकिन मैं कहता हूं हिंदुस्तान का कोई भी आदमी है ना, कोई भी आदमी इस कंपनी को किसी भी तरह से चेक करे, किसी भी तरह से चैलेंज करे, एट एनी साइड, चाहे वो प्रोडक्ट की क्वालिटी की तरफ से, चाहे प्रोडक्ट की प्राइस की तरफ से, चाहे कंपनी के ऑफर्स की तरफ से, चाहे कंपनी के आने वाले दिनों में इनकम की तरफ से, चाहे कंपनी के सप्लाई मैनेजमेंट की तरफ से, चाहे कंपनी की व्यवस्थाओं की तरफ से, आप मैं कहता हूं हिंदुस्तान में किसी भी कंपनी को चेक करेगा तो उसमें पचास कमियां निकल आएगी, लेकिन आप जितना ज्यादा इस कंपनी को चेक करोगे पचास नई खूबियां और पता चल जाएगी। मतलब ये इस, इस बिजनेस की कमाल की पावर है। यहाँ पे अगर आप देखिए कि पेप्सोडेंट का मार्केट में एक टूथपेस्ट आता है जो कि सौ ग्राम पैकिंग है और बावन रुपए एमआरपी है। अब सेम टूथपेस्ट rcm का आता है जो कि हिंदुस्तानी आपकी देसी स्वदेशी कंपनी है, आपकी कंपनी है, वही सौ ग्राम का जिसकी एमआरपी ही पैंतालीस रुपए है। यानी कि पहली बात तो एमआरपी कम है। उसके बाद अगर कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर हमारा खरीदता है तो उसको उसके घर में बिना नेटवर्क बनाए, अभी उसने A leg B leg C leg कुछ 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 उसने कहा मुझे तो अभी कुछ समझ में नहीं आता है और मैं कुछ नहीं करना चाहता हूं, तब भी उसके घर में ये प्रोडक्ट पड़ता है तैंतीस रुपए अस्सी पैसे का।
छत्तीस रुपए में उसको मिलता है और बाद में उसको कमीशन मिल जाता है दस परसेंट, तो यानी उसको पड़ता है तैंतीस रुपये अस्सी पैसे का। और अगर वो डिस्प्ले वाल चालू कर देता है या दो हजार डीपी का प्रोडक्ट हर महीने खरीदना शुरू कर देता है तो सातवें महीने आठवें महीने उसको जो प्रोडक्ट फ्री मिलता है उससे उसकी जो कीमत और घट जाती है, क्योंकि उतना प्रोडक्ट उसको फ्री मिल गया। घर में पड़ता तीस रुपए नब्बे पैसे का, बिना कोई नेटवर्क बनाए। मतलब मेरा दावा है कि हिंदुस्तान में किसी भी दुकानदार को पूछोगे कि भैया ये सौ ग्राम का टूथपेस्ट तुम्हारे पास आता कितने का है, तो वो चाहे कितनी बढ़िया कंपनी छोड़ के चालू कंपनी का भी लेगा ना, तो भी इस रेट में उसके पास नहीं आता जितना बेस्ट प्रोडक्ट आज हमारा इस रेट में आम आदमी के घर में आता है। मतलब दुकानदार जिस रेट में खरीद नहीं पा रहा है उससे कम रेट में आम आदमी के घर में आ रहा है। अब इस दुनिया में इस ताकत को कोई रोक नहीं सकता। ये बिजनेस अगर लाख दो लाख लोगों के लिए बनाया जाता तो ये टूथपेस्ट तीस रुपए नब्बे पैसे में नहीं मिलता, एक सौ तीस रुपए नब्बे पैसे में मिलता। और ऐसा है, मार्केट में कंपनियां सौ ग्राम का टूथपेस्ट एक सौ सौ रुपए से ज्यादा में बेचती है, क्योंकि उनका टारगेट क्या है कि जो फंस जाए उनसे काम करना है, यहाँ पे हर घर में पहुंचना है। तो फर्क है ना, बड़ा फर्क है। आम आदमी के हर घर घर में जाना है। और यहाँ पे ऐसा नहीं कि मैं केवल आपको टूथपेस्ट की प्राइस दिखा रहा हूँ, आप कॉफी ले लीजिए, एक सौ पचास रुपए की कॉफी है, आपको नब्बे रुपए में पड़ती है। कपड़े धोने का साबुन देखिए आप, दस रुपए का एक सौ चालीस ग्राम का पैकिंग है इनका। यहाँ पे rcm का एक सौ नब्बे ग्राम पैकिंग है, सात रुपए अट्ठासी पैसे में पड़ता है। यहाँ पे लिक्विड देखिए आप, यहाँ पे जो टॉयलेट क्लीनर देखिए, छियासी रुपए का rcm का आपको उनसठ रुपए नब्बे पैसे में पड़ता है। यहाँ पे बाकायदा सारे Products बिल्कुल आप खुद कभी भी कहीं भी जाके चेक कर सकते हो, एक एक प्रोडक्ट। यहाँ पे एक डेटॉक्स का साबुन हमारा जो बड़ा पॉपुलर है, और डिटॉल ब्रांड क्योंकि इंटरनेशनल कंपनी है, लूट रही है साला, एक सौ चालीस साल पुरानी कंपनी आज हिंदुस्तान के घर घर में पहुंच गई। नाम हिंदुस्तानी रखने से थोड़ी ना कोई हिंदुस्तानी हो गई। पचास रुपए एमआरपी है, rcm का बीस रुपए सत्तर पैसे है। और मैं आपको दावे के साथ बोलता हूँ, Products यूज करके देखिए कोई आदमी, आप सब लोग, मुझे नहीं पता कौन कहां से है, घर में यूज करके देखिए, अगर किसी को लगे कि Products में दम नहीं है तो प्रोडक्ट वापस भी नहीं करे और दुगने पैसे मेरे से ले जाए। मैं पूछूंगा भी नहीं कि आपको अच्छा लगा कि नहीं लगा। अरे आप एक बार काम करके देखो, आप इसकी बिजनेस की पॉलिसी को समझे तो सही। देखो बिचौलियों के पास इतना पैसा जाता है कि उससे हम सब हम सब जो है हम देख रहे हैं कि बिचौलियों के पास जो बड़ी बड़ी गाड़ियां, बड़े बड़े लग्जरी लग्जरी कोठियां जो बन रही है वो कहाँ से बन रही है? वो यहीं से तो बन रही है। आप देखो यहाँ पे और एक एक करके Products में आप अगर लिप गार्ड की बात करता हूँ तो वैसलीन पैंतालीस रुपए का हमारे को मिलता है, यहाँ पे सत्रह रुपए बीस परसेंट पड़ता है, आधे से कम रेट में, बल्कि वन थर्ड रेट में हमारे को मिल रहा है। इसी तरह से अगर एक एक करके जितने भी Products आप कुछ भी ले लो आप। अच्छा, कई लोग सोचते हैं कि यार आप कुछ का कंपेरिजन दिखा देते हो, जो सस्ते सस्ते कंपनी ने पॉलिसी बना के कुछ की रेट कम कर दी। अरे भैया ये कंपनी वो है जो कहते हैं कि सस्ता मतलब rcm, अच्छा मतलब rcm, यानी लागू ही बात यहाँ पे होती है। हर चीज आप चाहे कुछ भी लो ना, कोई भी चीज हो, आपको सब चीजें बेस्ट मिलेगी।
लोग कहते हैं ब्रांड, अरे ब्रांड तो आपने बनाया, मार्केट में कोई ब्रांड, ब्रांड तो जब आप काम करते हो तभी तो ब्रांड बनता है। आप अगर नहीं लोगे तो ब्रांड कहाँ से चला जाएगा? और अगर किसी चीज का विज्ञापन करने से चीज अच्छी हो जाती है ना, अगर किसी चीज, देखो चीज तो क्वालिटी अच्छी बनाने से अच्छी बनती है, विज्ञापन करने से अच्छी नहीं होती है। तो यहाँ पे अगर आप चीजों को अच्छी क्वालिटी के साथ आप चेक करोगे, इना साबुन नहाने का साबुन है दस रुपए का, मेरी गारंटी दस रुपए का साबुन है। इसको आप किसी को दो, उसको बोलो घर में एक एक व्यक्ति को नहलाए, दस रुपए के साबुन को दस आदमी चेक करे, एक रुपए की कॉस्ट आएगी, लेकिन पता चल जाएगा कि Products की क्वालिटी क्या है। अरे इतनी बड़ी कंपनी को समझने और चेक करने के लिए ये Products पावर जो है बहुत बहुत कमाल की है। और अगर आने वाले दिनों में अगर ऐसे ही आपको दो चार पांच हजार Products दिखने लग जाए, आने वाले वक्त में आपको बड़े बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर RCM के भरे भरे हजारों Products दिखने लग जाए, तो आप अंदाजा लगा सकते हो RCM की तैयारियां किस रूप में और किधर जाने वाली है। अभी हम काम करते हैं और हमारा काम करने का तरीका जिसमें बिजनेस को कभी कम और कभी ज्यादा करते हैं, जबकि जो चार्ट मैंने आपको पहले भी दिखाया, और यहाँ पे हर साल काम करते, हर महीने काम करते हैं, तो हमारे काम करने के तरीके में अभी जो अप डाउन अप डाउन होता है, कंपनी कहती है अब अप डाउन को छोड़ो, अब आप ग्रोथ की पॉलिसी पे आ जाओ, है ना। अभी अप डाउन मत, अब अप डाउन मत करो, आपको जितना सपोर्ट चाहिए वो सब कुछ हम देंगे, लेकिन आपको ग्रोथ की पॉलिसी पे आना पड़ेगा। इससे आपके बिजनेस में ग्रोथ बहुत ड्रास्टिक होगी, आपको फायदा बेहिसाब होगा और कंपनी को भी काम करना आसान हो जाएगा। और जो कंपनी ने कहा कि अगर आप ग्रोथ की पॉलिसी पे काम करते हो तो पांच साल में जितना पैसा कंपनी अब तक लोगों को दे रही थी, यानी अगर मैं ये कहूँ कि जो पांच साल आने वाले पांच साल, मान लिया 2021 में जितना चेक आपका बनता, 22 में, 23 में, 24 में, 25 में, यानी 2025 तक जितना पैसा आपका बनता, कंपनी वो पैसा सारा आपको एक साल में देना चाहती है। कंपनी का आप एक साल में सारा ले लो आप, है ना। आप पांच साल में आप कहते हैं मैं काम करूंगा, आज से शुरुआत करूंगा, मेरे पांच साल में पंद्रह बीस लाख रुपए का मेरा इनकम हो जाएगी। कंपनी कहती है 2021 में लो आप, यहाँ पे पीछे रहना ही नहीं है। कंपनी सिर्फ आपसे समर्पण मांग रही है, कंपनी सिर्फ आपसे डेडिकेशन मांग रही है, कंपनी सिर्फ आपसे विश्वास मांग रही है, कंपनी आपसे ऐसी कोई चीज मांग ही नहीं रही जिससे आपका एक पैसे का नुकसान हो जाए। हाँ, प्रायोरिटी और प्राथमिकता तो आपको देनी पड़ेगी। अब अभी जो आपकी जो बिजनेस में जो ग्रोथ होती है, 2015 में अगर आपने काम किया, जो ग्रोथ हुई 2016 में फिर आपका बढ़ के फिर आप यहाँ पहुंचे, 17 में ऐसे हुए, 18 में ऐसे हुए, 19 में ऐसे हुए, 20 में ऐसे हुए। जो भी लोग पिछले पांच सालों से, सात सालों से, दस सालों से काम कर रहे हैं, अगर वो देखेंगे वो कहते हैं सर मैं आया, पहले एक साल में मैंने काम किया, मैं ईगल चला गया, दूसरे साल में रॉयल्टी चला गया, तीसरे साल में टेक्निकल चला गया, चौथे साल में स्टार पर्ल चला गया, पांचवें साल में एमरल्ड चला गया। अब तक ग्रोथ ऐसी थी, लेकिन 2021 में ग्रोथ ऐसी होगी। अब हमारा ग्रोथ का तरीका ये रहेगा ही नहीं, चेंज हो गया। अब इसका मतलब ये नहीं कि 2021 में तो बहुत ऊंचे चले जाएंगे और 2022 में धड़ांग से नीचे गिर जाएंगे।
ऐसा नहीं है, क्योंकि आप काम ज्यादा कर रहे हो तो नेटवर्क भी तो ज्यादा बना रहे हो, टीम भी ज्यादा तैयार हो रही है, कंपनी भी ज्यादा तैयारी कर रही है। तो 2022 का ग्राफ फिर आपको और आगे जाना है, क्यों कंपनी की तैयारियां, ये 5 साल का बड़ा प्रोजेक्ट है, अभी 1 साल का आपको ऐलान किया है, तो यहाँ पे कंपनी कोई पीछे रुकने वाली नहीं है। 5 साल का प्रोजेक्ट है, आपके आने वाले दिनों में जो ग्रोथ का ग्राफ है वो कुछ ऐसा होने वाला है। और अगर ऐसा होने वाला है तो अगर जरा सा भी आप कैलकुलेटिव आदमी है तो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि कंपनी आने वाले 2022, 23, 24, 25 में कितना पैसा दे देगी। भाई जब 5 साल का एक साल में निपटा दिया तो लोग सोचे यार 22 में कुछ देगी कि खाली भेज देगी। मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा नहीं भाई, आप ये सोच रहे हो कि यार एक साल में 5 साल का देखिए और 2022 से चेक जीरो कर देगी, ऐसा नहीं है। आने वाले 4 सालों में कंपनी 20 साल में जितना पैसा कमाओगे उतना पैसा आपको आने वाले इन अगले 4 सालों के बराबर आ जाएगा। देखिए ये तो आपके ऊपर निर्भर, आपकी गति, आपकी थोड़ी सी भी गति आपके बिजनेस में और आपकी जिंदगी में कितना फर्क ला सकती है। देखिए यहाँ पे इमोशन से बिजनेस नहीं चलेगा। मैं आप सब लोगों से एक बात कहना चाहता हूँ कि देखो अगर आप इमोशन से बिजनेस करोगे तो ज्यादा दिनों तक आप बड़े कामयाबी के झंडे नहीं गाड़ पाओगे। आपको बिजनेस में डिसिप्लिन और मैनेजमेंट से काम करना पड़ेगा। देखो मैं, मैं एक छोटी सी बात कहना चाहता हूँ कि सपोज मान लीजिए मैं आपका अपलाइन हूँ, कंपनी ने कहा 25% ग्रोथ करनी है। अब आपको मैंने कहा 25% ग्रोथ करनी है, आपको भी कंपनी बड़ा रिवार्ड देगी, आप सारे लोगों को 25% ग्रोथ करनी है, मुझे भी करनी है। अब आप में से किसी एक ने नहीं किया, मेरा तो गया काम से। भाई मान लिया मेरे टीम में 50 लोग हैं या 10 लोग हैं, 10 लोग हैं, मैं 10 लोगों से 25% ग्रोथ कराऊंगा तो मेरी 25% होगी। अब एक ने नहीं किया तो मैं तो गया काम से, मेरा तो हो गया बेड़ा गर्क। अगर मैं इमोशनल तरीके से काम करूंगा तो मेरा बंटा ढार हो जाएगा। मैं आपको आज यहाँ पे खुला सबके बीच में एक बात कहना चाहता हूँ कि इमोशन से नहीं, प्रोफेशन से बिजनेस करिए, सीखिए, समझिए, प्लान करिए, है ना, ढंग से काम करिए। देखो बड़े बड़े बिजनेस और एम्पायर इसलिए काम करते हैं क्योंकि वहां पे लोग डिसिप्लिन तरीके से काम करते हैं। एक आदमी काम करता है, उसको पता होता है कि मुझे सुबह से शाम तक मुझे कितना आउटपुट देना है। आपका भी यहाँ पे काम करने का तरीका डिसिप्लिन होना चाहिए। आप उन लोगों के साथ ज्यादा काम करिए जो डिसिप्लिन मैनर में काम करना चाहते हैं। हाँ, सपोर्ट ज्यादा करिए, देखो इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर ज्यादा लेना है तो ज्यादा देना है, ज्यादा देना है तो ज्यादा लेना है, सिंपल सी बात। अब देखो ये जो ट्रेन है अगर आपने गलती से छोड़ दी, ये हाई स्पीड ट्रेन है, ये ये वो कहते हैं ना कि वो अब ये वो भागलपुर एक्सप्रेस नहीं है, है ना, जो भागलपुर से अमृतसर जाती है और वो कहते हैं ना कि वो जब भी जाती है तो 24 घंटे लेट चलती है। वो 8 बजे पहुंचाती है लेकिन एक दिन लेट, लेट दिन लेट वाला 8 बजे पहुंचाती है। ये तो अब सुपर फास्ट एक्सप्रेस है, अगर आपने इसको ट्रेन को छोड़ दिया तो फिर ये पकड़ में आने वाली नहीं है। ट्रेन होती तो दूसरे दिन पकड़ लेते, अगर ट्रेन होती तो दूसरे दिन पकड़ लेते, लेकिन ये बस ये बिजनेस की यात्रा ऐसी है कि जनवरी गया तो फिर आपका गया काम से, इसलिए यहाँ पे छोड़ने की गुंजाइश आपके पास है ही नहीं।
देखिए, मेरा सिंपल सा फंडा है, बहुत सिंपल बात करना चाहता हूँ। बातें मैंने शायद हो सकता है आपको कुछ बहुत बड़ी बड़ी शेयर कर दी होगी, कुछ बड़ी इनकम के बारे में आपको जानकारी शायद हो सकता है आपको हजम हो या ना हो, लेकिन तैयार करिए अपने आप को। बहुत आसान बिजनेस है। हाँ, आपको कुछ ना सुननी पड़ेगी, ना करेंगे लोग बाग, काम है उनका, वो करते हैं। वो तो 20 साल पहले मुझे करते थे, आज भी मुझे करते हैं, है ना। वो तो आपको मुझसे क्या पूरा हिंदुस्तान करता है। नकारात्मकता तो दुनिया में लोगों के पास होती है, लोगों ने जिस माहौल में रहा है उसमें सब कुछ ऐसा होता ही है। लेकिन आपको अडिग रहना है, डटे रहना है, कमिटेड रहना है। आपके पास एक बहुत बड़ा पार्टनर है ये इस कंपनी के रूप में, जो आपको बहुत कामयाब बनाने के लिए काम करता है। और अगर आपने ना सुनने की आदत डाल दी तो दुनिया का सबसे आसान काम लगेगा यार बिजनेस, सबसे आसान। करते जाओ, मतलब आप रम जाओ इस बिजनेस में। ना तो सबको करते हैं, मुझे भी करते हैं, मुझे कोई फर्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे मुझे मालूम नहीं पड़ता कि कौन क्या कर रहा है। मेरे सगे साले ने मुझे मना किया, 20 साल हो गए, वो अपने घर में, मेरे घर में, मैं आज आपके बीच में काम कर रहा हूँ, मेरा साला अपने घर में अपना धंधा कर रहा है, मुझे क्या फर्क पड़ता है। मैं साले के भरोसे बैठा रहता था, आज आपके बीच में नहीं होता। आपके खास खास मिलने वाले मेरे बचपन के साथी, बचपन के दोस्त, मेरे रिश्तेदार, मुझे सबने मना किया, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपको भी कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अगर आपको ना करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो आपकी जिंदगी में वो चीज आपके हाथ में होगी जिसका सपना बहुत कम लोग देखते हैं, लाखों में एक लोग देखते हैं, वो चीजें आपके हाथ में हो सकती है। सबसे आसान काम है <coughs> कर डालो, सबसे आसान काम है कर डालो। अगर कर डाला तो आपका परिणाम भी बहुत बड़ा होगा और अमीर बनने की दौड़ में आप शामिल हो चुके होंगे। मेरी बात यहीं पे खत्म होती है और मैं वापस माइक दे रहा हूँ जो भी हमारे होस्ट हैं उनको। Thank you sir, thank you, thank you.
जी सर जी, बहुत बहुत thank you sir, बहुत शानदार आपके द्वारा जो एवरी मंडे 8 पीएम पे जानकारी दी जाती है। निश्चित है यदि इस जानकारी को व्यक्ति अपने जीवन में उतार लेता है तो उसका बड़ी से बड़ी पिन पर जाना दुनिया की ताकत रोक सकता है। ऐसा ही एक उदाहरण हमारे सामने है, एवरी मंडे 8 पीएम पर जिन्होंने अपनी टीम को इस टीम में लाए और आज उनका बिजनेस बहुत शानदार तरीके से ग्रोथ कर रहा है और जो अपने आप में एक कहानी के लिए प्रेरित माने जाते हैं।
सही बात।
अगली आवाज देता हूं mister Jitendra Saxena, please welcome sir. Jitendra Saxena ji.
जी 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 धन्यवाद रवि शाह जी। K.C. Chabra जी ने बहुत ही शानदार तरीके से आज दोबारा रिफ्रेश किया और पिछली बार पिछले हफ्ते की तुलना में जो आज बातें बताई हैं वो कुछ विशेष हैं, क्योंकि आज कहानी के बारे में कुछ बात किया गया। पाँच मिनट में आपसे बात करूंगा। भारतवर्ष के अलग अलग कोनों से जुड़े हुए सभी साथियों को जितेंद्र सक्सेना का नमस्कार। मैं बेसिकली सतना का रहने वाला हूं और पेशे से इंजीनियर हूं। ग्वालियर से मैंने बी इलेक्ट्रॉनिक्स की डिग्री प्राप्त की है और इंजीनियर होने के साथ साथ मैं शानदार तरीके से जीवन चल रहा था, मेरा बेहतरीन तरीके से नौकरी चल रही थी। एक मैनेजर के पद पर मैं कार्यरत था और बढ़िया चालीस पचास हजार रुपये महीने आ रहा था। उसी दौरान मेरे जीवन में एक शानदार अपॉर्चुनिटी खटखटाई और एक हमारे सीनियर अपलाइन वीरेंद्र चौधरी जी के माध्यम से जैसे ही मुझे बिजनेस मिला मेरे घर में चाय पत्ती लेकर आए थे और मात्र उस समय चाय पत्ती ही एक प्रोडक्ट हुआ करता था RCM में, कपड़े के अलावा। उस चाय पत्ती को पीकर मैं इस बिजनेस में, मुझे चाय पत्ती अच्छी लगी। धीरे धीरे मैंने भी शुरू में मना किया कि मैं इंजीनियर हूँ, मैं लोगों से बात नहीं कर पाऊंगा, मैं किसी को ज्वाइन नहीं करा पाऊंगा, और इस प्रकार की बहुत सारी बातें मैंने कही जो आज भी आपके सामने बहुत सारे लोग पढ़े लिखे अनपढ़ हर तरह के लोग करते होंगे। लेकिन साथियों, उस दौरान कुछ परम पिता परमेश्वर की ऐसी कृपा रही कि मुझे वो चाय पत्ती पसंद आ गई और उस चाय पत्ती के साथ मैंने इस बिजनेस को करना शुरू किया। लगातार लोगों से बात करता रहा, जो आपके साथ आज भी होता है, पहले भी होता था। लोग मना करते थे, हम लोग प्लान दिखाते थे। आठ घंटे की, बारह घंटे की कड़ी नौकरी के बाद रात को एक घंटे दो घंटे साथ में देना, संडे संडे काम करना, लगातार बिजनेस में सीखना और लगातार लगातार अपलाइनों के सहयोग से बिजनेस को समझता रहा। कुछ कुछ प्रोडक्ट लॉन्च होते रहे, धीरे धीरे प्रोडक्ट बढ़ते गए। और साथियों, बहुत ही शानदार तरीके से जीवन में रॉयल्टी जैसी बात थी, वो रॉयल्टी छः महीने में मुझे प्राप्त हुई। टेक्निकल जैसी इनकम की बात हुई, टेक्निकल इनकम प्राप्त हुई। और धीरे धीरे करके वो समय भी आया जब मेरी जो नौकरी की इनकम थी उससे बड़ा RCM का इनकम आना शुरू हुआ। और वो दिन ऐसे शानदार समय था जब मैं, मुझे ऐसा लगा कि जीवन में बहुत गजब कुछ सब कुछ शानदार चल रहा है। और यही एक बेहतरीन जबरदस्त माहौल नौकरी करते हुए इस बिजनेस को मैंने इस बिजनेस को किया। पूरे भारतवर्ष में अलग अलग जगह मेरी पोस्टिंग रही है। मैं मेघालय में रहा, वर्तमान में मैं कुछ गुजरात में हूँ। जहाँ पर मैं कुछ गुजरात में हूँ वहाँ पर मैं बहुत अच्छे प्रोफेशन में हूँ। एक डिपार्टमेंट में एचओडी के पद पर कार्यरत हूँ, जहाँ पर वर्तमान में मेरी सैलरी दो लाख रुपए महीने है और बहुत शानदार पैकेज है। बहुत जबरदस्त तरीके का जीवन चल रहा है। और उसके साथ साथ पार्ट टाइम समय निकालकर एवरी मंडे एट पी एम शाम को सुबह जब मौका मिलता है टीम के मैनेजमेंट से मैं काम करता हूँ। और बहुत ही शानदार तरीके से RCM में काम करते हुए तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए, हेलो, मात्र डेढ़ करोड़ रुपए मैंने इस बिजनेस से प्राप्त किए हैं। लेकिन साथियों, ये बताते हुए बड़ा हर्ष हो रहा है आप लोगों को कि दो लाख रुपए जब जिस जहां मैं नौकरी करता हूं वो भी मेरे अकाउंट में आता है और तकरीबन डेढ़ लाख रुपए वो भी आता है जो RCM का है। दोनों का मजा कुछ और है, मजा कुछ और है। ये बात बड़ी जबरदस्त है। और मैं अभी आप लोगों को सबको एक पिक्चर बताना चाहता हूं जो हमारे साथ बहुत सारे साथी जुड़े हैं, जिसलिए मैं क्यों करता हूं ये बिजनेस। मैंने अभी एक, एक दो मीटिंग में बात शेयर की है, मैं दो मिनट में बात को शेयर करता हूं। मुझे मालूम है कि I am running forty eight, मैं अड़तालीस साल में जी रहा हूं और आने वाले बारह सालों बाद जब मैं नौकरी में रहूंगा तो हो सकता है मेरी इनकम वहां पर चार लाख होगी, पांच लाख होगी। और उसके बाद RCM में भी काम करता रहूंगा तो RCM में भी इनकम हो सकता है आठ लाख दस लाख होगी। अंठावन साल जब होगा साथियों तो एक दिन आएगा और मेरे पूरे साथी पचास साठ लोग डिपार्टमेंट के मुझे बैठाएंगे और एक मेरी फेयरवेल होगी और मुझे बोला जाएगा सक्सेना जी बहुत अच्छे आदमी थे, बड़े होनहार व्यक्ति थे, अपने जीवन में बड़े सरल स्वभाव से काम किया, हम इनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं, जहां भी रहें अच्छे रहें, स्वस्थ रहें, उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं और जी सालों साल जिएं। और उस दिन हमारी पांच लाख की इनकम जीरो हो जाएगी। हेलो, उस दिन पांच लाख की इनकम हमारी जीरो हो जाएगी और उस दिन हम उस दिन उस दिन हम RCM में दो घंटे की जगह चौबीस घंटे हो जाएंगे। हेलो, उस दिन हम RCM में दो घंटे के घंटे हो जाएंगे।
यस यस,
और मैं आप सभी लोगों को ये कहना चाहता हूं कि ये सबके साथ होना चाहता है, कोई भी बिजनेसमैन है, कोई भी धंधा करता है, कुछ भी करता है। मेरी सफलता का सिर्फ एक ही राज है कि मैंने कभी भी जीवन में, जैसा कि केसी जी बोल रहे थे, प्राथमिकता अपने जो भी मैं काम करता हूं उस काम के बाद दूसरी प्राथमिकता मेरी RCM थी। ना मैंने कभी शादी विवाह को प्राथमिकता दी, ना कभी टीवी को दी, ना कभी अभी भी करोड़पति आ रहा है, कौन बनेगा करोड़पति, लेकिन डेली नौ बजे हम लोग मीटिंग करते हैं, क्योंकि हमारी मुझे हमको करोड़पति बनना है, हमारी टीम को करोड़पति बनाना है साथियों। तो मैं आप सभी लोगों को बता सकता हूँ, कमलेश्वर राय जी आज मीटिंग का शुरुआत में कह रहे थे कि कम पढ़ा लिखा हूँ, सबसे बुद्धू हूँ, तब मैं इस बिजनेस को कर सकता हूँ। एक इंजीनियर इस बिजनेस में सफल हो सकता है, एक बिजनेसमैन इसमें सफल हो सकता है। साथियों, RCM में हर व्यक्ति, हर तबके का हर व्यक्ति, छोटा लंबा ऊंचा नाटा गोरा काला, सब कुछ सफल हो सकता है। सिर्फ और सिर्फ एक चीज चाहिए, वो है निरंतरता, लगातार लगातार लगातार। और इसी बात को समझ के कंपनी ने ग्रोथ प्लान दिया है। मैं बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं हमारे सीनियर अपलाइनों का, बी एम गुप्ता जी का, नरेश राठौर जी का, एस पी सिंह, नरवरिया जी और जे के जैन साहब, बी एम गुप्ता जी, हमारे बहुत सारे साथी आर बी द्विवेदी जी हैं, रवि शाह जी हैं, अनूप द्विवेदी जी हैं, ऐसे बहुत सारे साथी, सभी लोग मिलजुल कर बड़ा शानदार तरीके से बिजनेस करते हैं और दिन दुगनी प्रोग्रेस चल रही है। साथियों, जब मैं करोड़ मैं करोड़पति बन सकता हूं तो आप सभी हंड्रेड परसेंट बन सकते हैं। जो छावड़ा जी कह रहे थे, जो पहले बीस साल में हुआ वो एक साल में हो सकता है। इस बात को बड़ा ध्यान से समझ लीजिए कि जो पहले <laughs> बीस साल में हुआ वो एक साल में हो सकता है। और मिलेंगे जरूर, जो सर बोल रहे थे दो हज़ार इक्कीस जब दिसंबर आएगा उस समय जो माहौल होगा वो कुछ अलग होगा। बहुत बढ़िया, आप सभी दिन दुगनी रात चौगनी प्रोग्रेस करें, ऐसी मेरी आशा है। Thank you, जय RCM. और मैं आप सभी लोगों का धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने बड़े धैर्य से मेरी बात को सुना और लगातार आप लोग बढ़ें और शून्य से शिखर की ओर बढ़ें। और मेरी जैसे आज कहानी आई है, आने वाले समय में दो महीने बाद, तीन महीने बाद आपकी कहानी आए, बहुत अच्छा लगेगा। Thank you, जय RCM.
जय RCM सर।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद सक्सेना जी।
मजा आ गया, मजा आ गया सक्सेना जी।
और यदि आप भी चाहते हैं, जितने हमारी स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, यूट्यूब पर नजर आ रहे हैं, आप भी चाहते हैं सक्सेना जी जैसी कहानी आपकी बने, तो एवरी मंडे 8 पीएम पर आप मीटिंग में आते रहिए, अपनी टीम को बुलाते रहिए, क्योंकि इस मीटिंग में हमारे गुरुदेव माननीय K.C. Chabra जी के द्वारा जो ज्ञान की वर्षा होती है, अमृत की वर्षा होती है, उसका आपको फायदा मिलता रहेगा। और मैं अगली आवाज देता हूँ मीटिंग समापन के लिए माननीय B M Gupta ji, please welcome sir.
जी जी, आज सर ने जो हर बार हर मंडे को कुछ ना कुछ ऐसा मिलता है कि हमारा जोश कई गुना ज्यादा बढ़ जाता है। बस इस जोश को हमें अपने फील्ड में ट्रांसफर करना है। और जिस तरीके से सक्सेना जी ने अपनी कहानी बताई, हम चाहते हैं कि हर मंडे 8 पीएम कोई ना कोई हमारा साथी कुछ आठ दिन में अचीवमेंट करके लाए, कि हर मंडे को हम एक नई स्टोरी शेयर कर पाए, ताकि इस बिजनेस में जो 25% ग्रोथ की बात है वो 100% हम सब लोग अचीव कर पाए।
हर दिन 24 घंटे 365 दिन केवल एक साल की बात है। ये समझ लीजिए कि पूरी जिंदगी एक तरफ और आपकी जिंदगी में 2021 भारी पड़ने वाला है। ये 2021 की पूरी मेहनत आपकी जिंदगी के पूरे पूरे इतिहास, मतलब आपकी पूरी कई पीढ़ियों का इतिहास बदल सकती है। इसलिए सभी साथियों से करबद्ध निवेदन है कि आपने अभी तक जो किया ठीक है, लेकिन अब जो करने की बारी है, आप बिल्कुल कहीं से भी कुछ भी हो जाए, ससुराल से, मायके से, इधर से उधर से, माताजी पिताजी सबसे आप <laughs> परमिशन लीजिए कि बस आप हमें एक साल के लिए फ्री कर दीजिए। शादी होने वाली है तो एक साल के लिए रोक दीजिए, हो गई तो श्रीमती जी से कह दिए कि एक साल यदि आप हमें फ्री करती हैं तो जीवन भर हम आपके साथ 24 घंटे 365 दिन जहां चाहो जिस तरीके से चाहो उस तरीके से हम सब आपके साथ जीवन यापन करने की तैयारी करने जा रहे हैं। बस एक साल मुझे परमिशन दीजिए। आपकी अपलाइन, आपकी डाउनलाइन जो भी है, सबसे आप सब लोग मिलकर तालमेल बिठाएं और एक साल पूरी जिंदगी पर भारी पड़ने वाला। मैं चाहता हूं कि सारी जिंदगी एक तरफ और rcm की एक साल उस पर भारी पड़े, इस तरीके से कुछ प्लानिंग करें ताकि आदरणीय K.C. Chabra जी के द्वारा जो प्लानिंग की गई है, जो पूरे सिस्टम के द्वारा हमको जो सौगात दी गई है, 100% हम उसका अचीवमेंट कर पाए। और साई जी, मैं चाहता हूं कि हमारे भी जैन साहब हैं क्या आज?
नहीं, जैन साहब तो नहीं होंगे।
नहीं सर।
अच्छा हाँ, मैं आप सब लोगों को एक बात शेयर करना भूल गया और मेरे ख्याल से हमारी जिम्मेदारी भी है कि हमारे बीच में एक थोड़ी सी दुखद घटना है और बहुत बहुत बड़ी घटना है वो, कि जैन साहब जो कि आप सबके बिल्कुल एकदम सुपरस्टार है और बहुत बड़े स्टार है आज इस बिजनेस के वो, और जिनके माध्यम से ये जो मंडे का प्रोग्राम है वो मतलब एक कहते हैं ना कि बहुत बड़ा रूप ले चुका है और आने वाले वक्त में लाखों लोग इसके वीडियो को देखेंगे और सब जगह बहुत मतलब पूरे पूरे भारत में इसको लेके बहुत उत्साह रहता है हमेशा।
जी जी
तो हमारे जो जैन साहब हैं उनके छोटे भ्राता, उनके बिल्कुल छोटे ब्रदर है जिनकी उम्र मतलब पचास इक्यावन फिफ्टी वन ईयर्स की एज होगी और अभी कुछ दिनों पहले उनका देहांत हो गया और उस वजह से आज जैन साहब हमारे बीच में नहीं है। तो मैं चाहता हूँ कि हम एक थोड़ी सी देर का मौन व्रत हम उनके लिए रखें और उनके आत्मा को शांति मिले और ईश्वर उनको मतलब एक अच्छे जगह में उनको अपने पास रखे और उनको अच्छा अच्छा मतलब प्रेरणा स्रोत बनाए और हम लोगों को उनके मार्गदर्शन पे चलने के लिए बाध्य करे। तो मैं चाहता हूँ बस थोड़ी सी देर का हम लोग जो है ना एक मिनट का मौन हम लोग रखते हैं ना।
जी सर जी।
जय RCM.
यार से
यहाँ पे एक छोटी सी बात मैं कहना चाहता हूँ। देखो, बिजनेस तो खैर अपनी जगह है, लेकिन एक जो है सुरक्षा, सिक्योरिटी, मतलब जब जैन साहब के ब्रदर जो कि मेरे बहुत करीबी भी हैं, मेरे काफ़ी मतलब मेरे रिलेटिव्स भी हैं, मेरे करीबी भी हैं, और मैं उनको बहुत करीब से जानता हूँ, उनको बहुत करीब से सर। मेरी मतलब हर पंद्रह बीस दिन में एक आध बार बात होती है, और इतने हंस मिजाज, इतने मस्त मोला आदमी है, मतलब इतने मस्त मोला थे, सॉरी है ना, तो इतने मस्त मोला आदमी थे, मतलब ऐसे जैसे कहना उनकी अब वो एक एक बातें, एक एक लाइन मुझे बहुत याद आती है। और इतनी मस्ती, मतलब जब भी कोई बातचीत शुरू कर दे तो पंद्रह बीस मिनट आधा घंटे तक शेरो शायरी चलना शुरू हो जाती थी हमारे बीच में से। और ऐसे जैसे लगता है कि बस जैसे जीवन जीने का आनंद जैसे वही उठा रहे हो। और अचानक जब उनके बारे में सुना तो मतलब एकदम कहते ना विश्वास नहीं हुआ। और मैं खुद बताऊं, मैं आपको दो तीन दिन तक मुझे इतना मतलब ना शौक लगा, मैंने कहा ये ये क्या हो गया यार, अगर कोई एक इस तरह का व्यक्ति अगर इस दुनिया को छोड़ के जा सकता है तो आखिर हमारी सिक्योरिटी क्या है। ऐसे में अगर RCM business आपके लिए जो भी काम कर रहा है, ये आपकी एक सिक्योरिटी के लिए, देखो किसी की दुनिया में किसी की कोई गारंटी नहीं है, लेकिन हम अपने परिवार की एक गारंटी बन सकते हैं। और अगर एक साल की जो थ्योरी है, ये एक साल की थ्योरी ऐसी बहुत सारी चीजों को लेके है। हम केवल यहाँ पे पैसा बहुत बड़ा बनाएंगे यही नहीं है, हम एक साल में ऐसा कुछ कर जाएं कि हमारे जीवन में कभी भी पैसे को लेके हमारे परिवार को और हमारे को कभी किसी तरह की कोई परेशानी हो ही नहीं है सर। और मैं चाहता हूँ यहाँ पे और हमारे बीच में कमलेश जी और कोई साथी है जिनसे परिचय कराना चाहेंगे अभी?
हमारे बीच में सर टेक्निकल इशू के में है
नहीं सर, टाइम सर बहुत हो गया, आज हम लोग क्लोज कर सकते हैं।
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। तो बस आज की यात्रा है, हम आज यहीं पे मीटिंग को समाप्त करते हैं। और मैं चाहता हूँ सभी लोग जय RCM बोलते हुए जाए।
सर आपकी आज्ञा के साथ आज की मीटिंग की
और
जी कुछ
हाँ
आज की मीटिंग की आपकी आज्ञा से समाप्ति घोषणा करते हैं।
तैयारी है सर जी की आपकी तो बिल्कुल दीजिए सर। जी
बिल्कुल बिल्कुल, और बिल्कुल हमारे पास जो अभी बचे हुए, हाँ
आज की मीटिंग की गुरुदेव की आज्ञा से समाप्ति करते हैं।
अच्छा, मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि आज 18 तारीख हो गई है, है ना?
जी सर।
हमारे पास अब 11 दिन बचे हैं इस महीने के, 13 दिन, सॉरी 13 दिन बचे हैं। तो अब वो 13 दिन आपको कैसे काम करना है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। और कहते हैं ना कि जब आखिरी के दिन होते हैं तो वो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं, और आखिरी के दिनों में अपने कामों को हम 3 गुना, 5 गुना, 4 गुना, 10 गुना कुछ भी कर देते हैं। उसका पूरा पूरा मौका आपके पास है। और इस बात को ध्यान में रखते हुए कि आप बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, एक बहुत बड़ा काम करने जा रहे हैं। You are not the ordinary person, you are the absolutely extraordinary person, ऐसे ना। इस बात को ध्यान में रखते हुए काम करें। अगले मंडे हमारी फिर मुलाकात हो रही है आप सबके बीच में। और इसी के साथ सब लोगों से मैं जय RCM करता हूँ। Thank you ji, thank you, thank you, जय RCM,
जी RCM,
यार सेम यार सेम।
जय RCM जी, जय RCM sir.
Thanks for watching. Drop a like, leave a comment and don't forget to subscribe our channel.